प्यारे साथियों नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, शानदार, स्वस्थ, जबरदस्त, जिंदाबाद। प्यारे बच्चे, बहुत उम्मीद के साथ आप लोग आज की क्लास में आए ही होंगे। प्यारे बच्चे, हर बच्चे को एक उम्मीद होती है जब जब कोई चीज वो खरा नहीं उतर पा रहा होता है, क्वेश्चनों को बार बार करने की कोशिश कर रहा होता है, क्वेश्चन बार बार गलत हो रहे होते हैं, तो सबको उम्मीद होती है कि काश इस क्लास से मैं इन क्वेश्चनों को सही करना सीख जाऊंगा। मैं समझ सकता हूं कि आप लोग उसी उम्मीद के साथ क्लास में आए होंगे। प्यारे साथी, अगर मैं आज की क्लास की बात करूं तो जैसे कि मैंने आपसे पहले भी वादा किया है, आज सुबह मैंने एक शॉर्ट्स वीडियो बनाकर भी वादा किया कि आज की क्लास के बाद आज की क्लास के बाद ये टॉपिक आपकी उंगलियों पर होगा, ये टॉपिक आपका सबसे फेवरेट टॉपिक होगा। प्यारे बच्चे, इस बात पर विश्वास करेंगे कि इस बात पर विश्वास करेंगे कि आज के बाद आप इसे दूसरों को भी सिखा दें, आज के बाद आप इसे दूसरों को भी सिखा देंगे। तो सभी प्यारे साथी एक बार जल्दी जल्दी से क्लास में आ जाएंगे। गुड इवनिंग सभी प्यारे साथियों को, शुभ संध्या, राधे राधे, जय श्री राम, जय श्री कृष्णा। तो सभी प्यारे साथी एक बार थम्स अप कर दो कि क्या आप आज के सेशन के लिए तैयार हैं। तो प्यारे साथी एक बार जल्दी से बताएंगे, क्या एक बार क्लास को बेहतर तरीके से शुरू कर दिया जाए? ठीक है, टॉपिक का नाम है डिसीजन मेकिंग, और जैसा कि आप यहां पर देख पा रहे हैं कि ये जो आज की क्लास है, छह नंबर कम से कम और आठ नंबर ज्यादा से ज्यादा, इतना योगदान आपकी परीक्षा में देखी। प्यारे बच्चे, एक एक चीज को, एक एक स्टेप को बेहतर तरीके से समझेंगे, ध्यान से समझना है, ठीक है। और आज की क्लास में आपको कमेंट पर फोकस नहीं करना है, केवल आपको जो फोकस करना है वो फोकस करना है वो फोकस करना है केवल और केवल कॉपी पेन लेकर लिखने पर, और लिखना भी जब है जब मैं आपको अपनी बात बोल दूं और आप मेरी बात समझ जाएं। प्यारे बच्चे, सेशन को स्टार्ट करने जा रहा हूं बहुत बेहतर तरीके से, इस जिम्मेदारी को समझते हुए कि बहुत सारे बच्चों का विश्वास है मेरे ऊपर कि शायद जो टॉपिक कहीं समझ नहीं आया वो संदीप सर की क्लास में समझ में आ जाएगा, तो मैं उस विश्वास पर खरा उतरूं, इसके लिए अपनी पूरी जान लगा दूंगा। प्यारे साथी, आज की क्लास आप लोगों को हमेशा याद रहेगी, आज की क्लास से आप शानदार करेंगे। मैं अगर आज की क्लास की बात करूं तो सबसे पहले आप लोग ऐसे समझो, ध्यान से समझना, यहां पर कुछ क्वेश्चन लिखा हुआ है और क्वेश्चन से पहले आप लोग मेरी बात सुनो कि एक्चुअल में यहां से क्वेश्चन क्या बनते हैं, किस तरीके से पूछे जाते हैं, ध्यान से समझेंगे।
तो प्यारे बच्चे एक चीज सुनेंगे, अभी जैसे यूपी पुलिस की वैकेंसी आई तो यूपी पुलिस की जैसे ही वैकेंसी आई थी तो नोटिफिकेशन में आपने एक चीज देखी होगी कि उसमें अलग-अलग शर्तें होती हैं कि बंदा इतना पास होना चाहिए, टेस्ट में मेरिट लगेगी तो इतने नंबर होने चाहिए, बच्चे मूल निवास बना हुआ तब से तब तक का होना चाहिए, जाति प्रमाण पत्र तब से तब तक का होना चाहिए। या अगर मैं आप लोगों से बात करूं तो ऐसे भी कह सकता हूं कि आप लोगों से एज भी बोली गई। तो ये सारी चीजें होती हैं, यहां पर भी सेम यही कंडीशन होती है। मैं आप लोगों को एक बेसिक सी चीज बताऊंगा, वो चीज ध्यान से समझना बेहतर और शानदार तरीके से। प्यारे साथी, अगर मैं आप लोगों से कहूं, मैं अगर आप लोगों से कहूं तो यहां पर कोई कंपनी हो सकती है, कोई संस्था हो सकती है, कोई विद्यालय हो सकता है जिसमें कुछ वैकेंसीज निकलती हैं। जैसे इस क्वेश्चन को ध्यान से समझेंगे मेरे सभी प्यारे बहन भाई, कॉपी पेन कमेंट रोक लो। क्वेश्चन यहां पर जैसे एक चीज बोली गई है कि एक कोचिंग में अध्यापक की वैकेंसी निकली है और अध्यापक किस चीज का है, रीजनिंग का। रीजनिंग थोड़ा गलत लिखा हुआ है, रीजनिंग में छोटी की मात्रा आएगी, कोई बात नहीं है, वो कोई मैटर नहीं है हमारा, समझने का मतलब है। अब सीधी सी बात है, जैसे ही वैकेंसी निकली तो बहुत सारे मेंबर आएंगे और कहेंगे जी हमें रख लो, हमें रख लो। उसके बाद क्या होगा, यहां पर शर्त लग गई कि उम्मीदवार को चाहिए, उम्मीदवार को क्या चाहिए वो सुनो। चार शर्तें हैं, चार शर्तें हैं ए बी सी डी। तो पहली शर्त है कम से कम 60% अंकों के साथ ग्रेजुएशन में पास हो। दूसरी शर्त है कि 1/6/2009 को उसकी उम्र 24 वर्ष और 28 वर्ष के बीच में होनी चाहिए। तीसरी शर्त है कम से कम 70% अंकों से चयन परीक्षा पास हो। यानी कहने का मतलब है कि कोचिंग में पेपर कराया जाएगा और 70% अंकों के साथ चयन परीक्षा में व्यक्ति पास होना चाहिए। आगे क्वेश्चन यहां पर कहता है कि कम से कम 8 वर्षों का अनुभव होना चाहिए, यानी कि चौथी शर्त कहती है 8 इयर्स एक्सपीरियंस होना चाहिए। प्यारे गुड्डा, अब मेरी बात को गौर से सुनना। यहां पर कुछ बंदे तो ऐसे होंगे जो चारों की चारों शर्त में एकदम पास होते चले जाएंगे, सभी शर्तों में पास होंगे। मैं अगर बात करूं आप लोगों से तो कुछ बंदे ऐसे हो सकते हैं जो किसी एक शर्त में फेल हैं, कुछ ऐसे हो सकते हैं जो जो दो शर्त में फेल हैं। प्यारे गुड्डा, एक्चुअल में होता क्या है कि इन चार शर्तों में से एग्जामिनर हमें दो शर्त में छूट दे देता है, छूट दे देगा आप लोगों से, वो दो शर्त कोई सी भी बोल सकता है जिनमें थोड़ी सी छूट दे दे। छूट का मतलब क्या है? मानकर चलो उसने ए में शर्त दी, ए शर्त में छूट दे दी। ए शर्त यह थी कि कम से कम 60% अंकों के साथ ग्रेजुएट होना चाहिए। मानकर चलो कोई ऐसा व्यक्ति आए, वो कहे कि वो कहे कि जी मेरे 60% नहीं है, 55% है, तो फिर संस्था क्या करेगी, कंपनी क्या करेगी कि 55% वाले का भी कोई ना कोई सॉल्यूशन ढूंढेगी, बट उसके लिए कुछ एक्स्ट्रा कंडीशन लगा देगी। अब यह जरूरी नहीं है कि पहली में ही छूट देगा, 1 2 3 4 में से एग्जामिनर जिसमें चाहे उसमें छूट दे सकता है, वो उसकी मर्जी है। अब यहां इस क्वेश्चन में चेक करते हैं किस किस में छूट मिली है। मुश्किल से 20 मिनट में आप सारी चीजें समझ जाएंगे, उसके बाद क्वेश्चनों को आप बेहतर करेंगे, ये मैं वादा कर रहा हूं आपसे। जैसे पहले यहां पर छूट क्या दे रहा है, कह रहा है कि हालांकि यदि कोई उम्मीदवार उपरोक्त मानदंडों में से निम्न को छोड़कर अन्य को पूरा करता है, निम्न को, यानी कि दो शर्त दी है, दो छूट है, सिवाय का मतलब होता है छोड़कर, तो उपरोक्त डी, प्यारे दोस्तों डी में आपको छूट मिली है, ध्यान से समझना, डी में छूट मिली है। डी वाला क्या था, यानी दो में छूट मिली है, फर्स्ट सेकंड दो चीजें हैं। फर्स्ट का मतलब यह नहीं कि पहली में छूट है, डी में छूट है और ए में छूट है। प्यारे दोस्तों यहां पर डी कौन सी थी? डी ये थी कि कम से कम 8 वर्षों का अनुभव हो। मानकर चलो एक आदमी संस्था में ऐसा आया जो कह रहा है कि मेरे पास 8 वर्षों का अनुभव नहीं है, तो संस्था ये कहेगी कि ठीक है, लेकिन कम से कम 5 वर्षों का अनुभव तो रखता ही हो। 8 वर्ष का नहीं है कोई बात नहीं है, पर कम से कम 5 वर्ष का अनुभव तो रखता ही हो। दूसरी बात, तथा चयन परीक्षा में कम से कम 85% अंक प्राप्त करे हो। प्यारे गुड्डा गौर से सुनना मेरी बात को, चयन परीक्षा में जो अंकों की मात्रा थी वो कितनी थी? 70% अंक से चयन परीक्षा उत्तीर्ण हो, यह शर्त थी। 70% मांगे थे। लेकिन अगर कोई आदमी ऐसा है कि जिसे 8 वर्ष का अनुभव नहीं है, आके कह रहा है जी मेरे पास तो 5 वर्ष का अनुभव है, ओनली 5 इयर्स, तो उससे यह कह रहे हैं कि फिर 70 से काम नहीं चलेगा, फिर 85% अंक होने चाहिए, तो उसका मामला कोचिंग के मैनेजर को भेजा जाएगा। क्या बोलेंगे? मैनेजर को भेजा जाएगा। यह पहली कंडीशन थी जिसमें छूट मिली थी। दूसरी, दूसरी छूट मिली है ए में। प्यारे गुड्डा ध्यान से समझो, ए वाला कौन सा है? ए वाला है कम से कम 60% अंकों के साथ ग्रेजुएशन हो। अब एक आदमी आके कहता है भैया जी मेरे पास 60% अंक नहीं है ग्रेजुएशन के अंदर, तो तो क्या है? तो उसकी कंडीशन है, लेकिन वह ग्रेजुएशन में कम से कम पचपन अंश, पचपन परसेंट अंक रखता हो। मांगे कितने थे? इसने मांगे थे साठ परसेंट। वो कह रहा है कम से कम कम से कम पचपन परसेंट अंक रखता हो, है ना? इस, नहीं, इसने कितने मांगे थे ग्रेजुएशन में? साठ परसेंट। लेकिन वो कह रहा है ठीक है कोई बात नहीं, पर पचपन परसेंट तो रखता ही हो। तथा साथ में एक्स्ट्रा क्या है? बच्चे उसको प्रत्येक सप्ताह बच्चों के लिए न्यूनतम छह घंटे की मैराथन क्लास लेने में कोई दिक्कत ना हो। छह घंटे की मैराथन क्लास लेने में कोई दिक्कत ना हो तो मामला कोचिंग के डायरेक्टर को भेजा जाएगा। मेरे सभी प्यारे वीर एक बार जल्दी से थम्स अप करके बता दो, क्या इतनी सी कहानी तुम लोग बेहतर तरीके से समझ चुके हो? जल्दी से बता दो, क्या इतनी सी कहानी तुम बेहतर तरीके से समझ चुके हो? सभी प्यारे वीर एक बार बोलेंगे, कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं है? ठीक है, अब ध्यान से सुनना। अब यहां से जैसे ही क्वेश्चन आएगा तो क्वेश्चन के कुछ ऑप्शन होंगे। मैं तुम्हें बहुत तसल्ली से पढ़ा रहा हूं इस टॉपिक को, बहुत तसल्ली से। ऑप्शन कैसे? पहला ऑप्शन बनता है यदि उम्मीदवार का चयन किया जाना है। दूसरा है यदि उम्मीदवार का चयन नहीं किया जाना है। तीसरा है यदि मामला कोचिंग के मैनेजर को भेजा जाना है। चौथा है यदि मामला कोचिंग के डायरेक्टर को भेजा जाना है। और लास्ट है प्रश्न में दिया गया डेटा उत्तर देने के लिए पर्याप्त नहीं है, उत्तर देने के लिए पर्याप्त नहीं है। प्यारे दोस्तों गौर से सुनना, जो चीज मैं समझाने जा रहा हूं यह क्वेश्चन है। यह पहला क्वेश्चन आपके सामने आया है। एक बार मेरे सभी प्यारे वीर गौर से समझना, कोई भी कॉपी पेन कमेंट कुछ नहीं, कुछ नहीं का मतलब कुछ नहीं। प्यारे गुड्डा ध्यान से समझो। जैसे पहली शर्त हमसे क्या थी, ध्यान से देखो, सारी शर्तें ये पास कर रहा है कि किसी शर्त में फेल है, ये चीज हमें चेक करनी है। जैसे पहली शर्त थी कि कम से कम साठ परसेंट अंक होने चाहिए ग्रेजुएशन में। चेक करो, इसकी पहली शर्त जो है कि साठ परसेंट ग्रेजुएशन में होने चाहिए। चेक करो इसके कितने हैं। कह रहा है कि ग्रेजुएशन में अस्सी परसेंट अंक प्राप्त किए हैं, इसका मतलब साठ परसेंट चाहिए थे मेरे गुड्डा, अस्सी परसेंट हैं। बहुत बढ़िया, पहली शर्त इसकी पास है। दूसरी शर्त क्या थी, दूसरी शर्त पर आ जाते हैं, एक एक स्टेप करके समझते चलेंगे।
कह रहा है कि एक छह दो हजार नौ को उसकी उम्र 24 और 28 वर्ष के बीच होनी चाहिए। प्यारे गुड्डा, यहां पर यह कह रहा है कि उसकी मिस्टर सागर की वर्तमान उम्र 26 वर्ष है। अब तुम लोग एक चीज सोचोगे कि 26 वर्ष उम्र है, तुम लोग सोचोगे 26 वर्ष उम्र है तो ये तो ओवरेज हो गया, मतलब इसकी एज तो कम रह गई, ऐसे सोचोगे। एक्चुअल में ये जो क्वेश्चन दिया गया है ना, ये जो क्वेश्चन है, जिस दिन तुम पेपर में बैठोगे उन आंकड़ों के आधार पर नहीं लगाना इसका हिसाब किताब। इसका हिसाब किताब कब लगाना है? जब जब क्वेश्चन में जब से एज काउंट है। इसका मतलब ये जो क्वेश्चन बना है, ये जो क्वेश्चन आपको आधार पर देना है, ये एक छह दो हजार नौ के आधार पर ही देना है। प्यारे दोस्तों, इसका मतलब है इस उम्र के आंकड़े आप लोगों को एक छह दो हजार नौ को दिए गए हैं, ये बात समझेंगे। तो इसका मतलब एक छह दो हजार नौ को ही इसकी उम्र 26 वर्ष थी और हमसे मांगी कब गई? हमसे मांगी गई 24 और 28 वर्ष के बीच में। तो 26 तो बिल्कुल ठीक है, 24 और 28 के बीच में ही होगी। बात आ रही है समझ में? मैंने कहा तीसरी शर्त क्या थी? मैंने कहा तीसरी शर्त क्या थी? कम से कम 70% अंकों से चयन परीक्षा उत्तीर्ण हो। मेरे प्यारे दोस्तों चेक करो इसके कितने हैं। इसने कहा है चयन परीक्षा में 78% अंक प्राप्त किए हैं, 70% चाहिए थे, 78% अंक प्राप्त हुए हैं। इसका मतलब इसमें भी इसका लाजवाब प्रदर्शन है। आगे यहां पर चौथी शर्त पर आ जाओ। चौथी शर्त की अगर मैं बात करूं तो चौथी शर्त थी कम से कम 8 वर्षों का अनुभव हो। मैंने कहा इस क्वेश्चन को पढ़ो, कह रहा है कि मिस्टर सागर कंपटीशन के क्षेत्र में पिछले बारह, बारह वर्षों से अपनी सेवाएं दे रहे हैं। 8 वर्ष का अनुभव चाहिए और भाई साहब 12 वर्षों का इन्हें अनुभव है। इसका मतलब हुआ चौथी शर्त में भी ये बिल्कुल पास है। पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, हर एक शर्त में ये पास है। तो क्या बोलूंगा? मैं बोलूंगा चयन किया जाना है। बोलो एक बार हाँ या ना, चयन किया जाएगा। प्यारे दोस्तों एक बार जल्दी से बताएंगे चयन किया जाना है। क्वेश्चन समझ में आया कि नहीं? मेरे प्यारे वीर मुझे बता दो, क्या तुम लोग मेरी इस बात को बेहतर तरीके से थोड़ा थोड़ा समझ रहे हो कि नहीं? मैं तुमसे यह नहीं कह रहा कि तुम पूरा समझ लो, ध्यान से देखो।
सभी प्यारे साथी बोलेंगे, मुझे बताओ चयन किया जाना है क्या? ये बात थोड़ा सा क्वेश्चन समझ में आया? बहुत स्लो पढ़ा रहा हूं, दो घंटे लग जाओ, ढाई लग जाओ, तीन लग जाओ, मैटर नहीं करता। मैटर ये करता है मैं ऐसा कुछ पढ़ा दूं कि ये टॉपिक तुम्हें कभी दोबारा दिक्कत ना करे, तुम्हें ये टॉपिक फेवरेट बन जाए। बोलो बात आई समझ में? अब दूसरा क्वेश्चन भी इसी आधार पर करेंगे, परेशान नहीं होना है, ठीक है। बहुत शानदार प्यारे वीर, एक बार क्लास को शेयर और कर देना सभी प्यारे साथी। ध्यान से समझो, मैं अगर मानकर चलो कि ये क्वेश्चन पूछूं अगला, जानकारी बिल्कुल वही है, जानकारी अगले क्वेश्चन के लिए भी वही है, सेम टू सेम की कोचिंग है, अध्यापक की वैकेंसी आई है रीजनिंग की। पहली शर्त है कम से कम 60% के साथ ग्रेजुएशन हो। एक छह दो हजार नौ को उसकी उम्र 24 और 28 वर्ष के बीच में हो, कम से कम 70% अंकों के साथ चयन परीक्षा उत्तीर्ण हो, कम से कम 8 वर्षों का अनुभव हो। वही कंडीशन है, वही शर्तें हैं। पहले तीन क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सेम कंडीशन लेके आया हूं। अब ध्यान से समझो, यहां पर सेम ऑफर है, दो चीजों पर ऑफर दिया है, अर्थात दो दो चीजों पर कंपनी ने छूट दी है। कैसे? ऊपर डी में, डी वाला कौन सा था? डी वाले की बात करूं तो कम से कम आठ वर्षों का अनुभव था। प्यारे बच्चे इनको आपने लिख लिया होगा, लेकिन वह कम से कम पांच वर्षों का अनुभव रखता हो तथा चयन परीक्षा में कम से कम पिचासी परसेंट अंक प्राप्त हो तो मामला कोचिंग के मैनेजर को भेजा जाएगा। तो मामला कहां भेजा जाएगा? कोचिंग के मैनेजर को भेजा जाएगा। प्यारे बच्चे आगे यहां पर क्वेश्चन कहता है उपरोक्त ए में, ए में क्या बोला? यहां पर कह रहा है लेकिन वह ग्रेजुएशन में कम से कम पचपन परसेंट अंक रखता हो तथा उसको प्रत्येक सप्ताह बच्चों के लिए न्यूनतम छह घंटे की क्लास, मैराथन क्लास लेने में कोई दिक्कत ना हो तो मामला कोचिंग के डायरेक्टर को भेजा जाएगा। मामला कोचिंग के डायरेक्टर को भेजा जाएगा। गौर से सुनेंगे सभी प्यारे साथी। तो यहां पर मैंने आप लोगों से बोला कि ये हमारे ऑप्शन है, कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन लगा दूं सामने, करने के लिए तैयार है? बहुत इंटरेस्ट आने वाला है अभी, बहुत इंटरेस्ट। जैसे ही तुम सीखते जाओगे इंटरेस्ट बढ़ता जाएगा। मुझे बता दो क्या मैं अगले क्वेश्चन को लगा दूं? लो भाई साहब, ये रहा आज की क्लास का अगला सवाल। सभी मेरे प्यारे वीर एक बार गौर से समझ लो, चारों शर्त कॉपी पे तुमने लिख ली होंगी, एक एक शर्त मिलाते चलो, कौन कौन सी शर्त में पास है, कौन कौन सी शर्त में फेल है, वो सभी के सभी आंकड़े तुम लोगों को देखते हुए आगे बढ़ जाना है। पहली शर्त क्या थी? आ जाओ।
शर्त नंबर एक क्या है? शर्त नंबर एक क्या है समझेंगे। कम से कम 60 परसेंट अंकों से ग्रेजुएशन पास हो। कम से कम 60 परसेंट अंकों से ग्रेजुएशन पास हो। यहां पर चेक करो, ग्रेजुएशन में छप्पन परसेंट अंक प्राप्त हैं। भाई साहब, भाई साहब, पहली शर्त में फेल हो गया, पहली शर्त में फेल हो गया। अभी पहली शर्त पर ऑफर चल रहा है कि नहीं चल रहा है, पहली शर्त पर कोई छूट है कि नहीं है, उस पर मत जाना, पहले दूसरी शर्त पर आओ। पहले सारी की सारी शर्तों को चेक कर लो, कितनी में पास है कितनी में फेल है, बाद की बातें हैं बाकी। तो दूसरी शर्त क्या है? दूसरी शर्त है एक छह दो हजार नौ को आयु 24 और 28 वर्ष के बीच हो। तो प्यारे दोस्तों, यहां पर अगर मैं बात करता हूं तो इसकी जो जन्म तिथि है, उनकी जन्म तिथि 9 अगस्त उन्नीस सौ चौरासी है। क्या बोलेंगे? जो जन्म तिथि है वो 9 अगस्त उन्नीस सौ चौरासी है प्यारे दोस्तों। अब एग्जैक्ट इनकी जो वर्ष है वो कितनी बन रही है ये कैसे पता चले, वो चीज ध्यान से समझेंगे। वो चीज ध्यान से समझेंगे कि एग्जैक्ट कैसे पता चलेगा। प्यारे गुड्डा, हमेशा कैसे हम अपनी डेट ऑफ बर्थ काउंट करते हैं, तुम लोगों को भी जरूरत पड़ती रहती है, वो चीज सिखा रहा हूं, वो चीज ध्यान से सीख लो। हमसे इसने कहा था कि एक छह दो हजार नौ को 24 और 28 के बीच में होनी चाहिए। कब चाहिए? एक छह दो हजार नौ। तो प्यारे दोस्तों, सबसे पहले एक काम करो, यहां पर इसकी जन्म तिथि थी 9 अगस्त उन्नीस सौ चौरासी, एक छह दो हजार नौ का मामला चाहिए तो आप एक छह दो हजार नौ लिख दो, एक छह दो हजार नौ। आप कहेंगे भैया आपने तो इसे उल्टा लिखा है। हां जी, इसे उल्टा ही लिखा जाएगा। कैसे निकालते हैं वैल्यू, वो चीज ध्यान से सुनेंगे। मैंने आप लोगों से कहा सबसे पहले वर्ष लिखते हैं, फिर महीना लिखते हैं, फिर दिन लिखते हैं, यानी कि तारीख की मैं बात कर रहा हूं। तो ये एक छह दो हजार नौ हो जाएगा। तो प्यारे दोस्तों, मुझे 9 अगस्त उन्नीस सौ चौरासी चाहिए। वर्ष के नीचे वर्ष आएगा, तारीख के नीचे तारीख और, और महीने के नीचे महीना। तो मैंने कहा 9 तारीख है तो 9 लिखेंगे। अगस्त का महीना है, अगस्त का महीना है। इसे एक्चुअल में यहां पर चेक करना, अगर अगस्त है तो अगस्त का मतलब कौन सा महीना है? अगस्त का मतलब महीना कौन सा हो जाएगा? आठवां, और उन्नीस सौ चौरासी।
यहां पर लिख दूंगा। यहां तक कोई दिक्कत तो नहीं है किसी प्यारे साथी को। हमेशा ध्यान रखना, जो डेट ऑफ बर्थ होती है दी हुई, उसमें से आदमी की डेट ऑफ बर्थ को घटाया जाता है। और कैसे? पहले वर्ष, फिर महीना और फिर तारीख। अब ध्यान से समझना, तो अब कैसे करूंगा? तो प्यारे दोस्तों यहां पर एक काम करो, यहां पर घटाओ, एक में से क्या नौ घट सकता है? ध्यान से देख लेना कैसे निकलता है, हिसाब लगा लेना। एक में से नौ तो नहीं घट सकता। जब एक में से नौ नहीं घट सकता तो सीधी बात है, जब हम कभी घटा नहीं पाते तो क्या करते हैं? हासिल लेते हैं, हासिल ही तो लेते हैं। तो यहां पर मैंने इधर से एक हासिल लिया, लेकिन प्यारे दोस्तों ऐसे मत करना कि यहां से एक हासिल लिया तो एक और एक ये दो हो गए ना। एक्चुअल में आप जो हासिल ले रहे हैं वो छह में से ले रहे हैं, और छह क्या है? ये वर्ष है, ये महीना, ये दिन है। तो छह जो है वो महीना है। और प्यारे दोस्तों छह की बात करूं तो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, ये जून का महीना है। और जून का महीना कितने दिन का होता है? तीस दिन का होता है। तो यहां पर एक हासिल का मतलब होगा कि यहां पर तीस आ जाना, अर्थात ये वैल्यू ओवरऑल अब इकतीस बन चुकी है। प्यारे दोस्तों बात समझ में आई कि नहीं आई? और यहां पर यह वैल्यू इकतीस कैसे बनी, फिर से सुनो, छह में से यानी एक महीना आपने इधर लिया तो तीस दिन ले लिए, एक यहां पहले से ही था तो तीस और एक इकतीस हो गए। आ रहा है समझ में कि नहीं प्यारे गुड्डा? उसके बाद छह, छह के स्थान पर क्या रह गया? यहां केवल पांच रह गया, क्योंकि आपने तीस दिन तो इधर दे दिए। तो आप क्या करोगे, आप इकतीस में से उन नौ घटाओगे तो बाईस बचेगा। और प्यारे दोस्तों यहां पर जैसे ही बाईस बचेगा तो अब पांच में से आठ नहीं घट रहा है। क्या बोलेंगे? पांच में से आठ नहीं घट रहा है। तो प्यारे दोस्तों मैं बोलूंगा फिर से हासिल ले लो। तो यहां पर आपने देखा कि यहां वर्ष है, वर्ष में कितने महीने? बारह महीने होते हैं। तो यहां से जब आप बारह लेंगे तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी? पांच तो पहले ही है, बारह और आ गई तो बारह पांच सत्रह हो गई। और ये दो हजार नौ के स्थान पर क्या रह गया? दो हजार आठ रह गया। सत्रह में से आठ गए तो नौ आया, यहां आठ में से चार गए चार, और दस में से आठ गए तो दो। चौबीस वर्ष नौ महीना और बाईस दिन की इसकी आयु बन रही है। क्या बोलेंगे? क्या आयु बात व्यवस्था बढ़िया बना रही है? बोलो हाँ या ना। इसका मतलब दूसरी शर्त इसकी पास है, क्योंकि इसे चाहिए था चौबीस और अट्ठाईस के बीच में, और इसकी बन रही है चौबीस और नौ बाईस, यानी चौबीस अट्ठाईस के बीच में। बिल्कुल करेक्ट बात है।
प्यारे गुड्डा, तीसरी शर्त पर बढ़ जाओ मेरे शेर, तीसरी शर्त पर। तीसरी शर्त क्या थी? तीसरी शर्त है कम से कम सत्तर परसेंट अंक होने चाहिए चयन परीक्षा में। तो इसके कितने हैं? ये कह रहा है कि ये कह रहा है कि मिस्टर मल्होत्रा में ने चयन परीक्षा में चौहत्तर परसेंट अंक प्राप्त करें, सत्तर चाहिए, इनके चौहत्तर हैं, तो ये भी सही है। और चौथी शर्त क्या थी प्यारे गुड्डा? चौथी शर्त थी कम से कम आठ वर्षों का अनुभव हो। अनुभव की बात करूं मैं इनका कि अनुभव कितना है, तो ये कह रहे हैं इनको कंपटीशन के क्षेत्र में दस वर्षों का अनुभव है, अर्थात ये भी पास है। ये सारी शर्तों में पास है सिवाय एक शर्त को छोड़कर। प्यारे गुड्डा, ये सारी शर्तों में पास है सिवाय एक शर्त को छोड़कर, और वो शर्त है शर्त नंबर एक। शर्त नंबर एक में ये फेल है, लेकिन चेक करो क्या शर्त नंबर एक पर कोई ऑफर है। अगर किसी बच्चे को पता चल रहा है हाँ भैया ऑफर है, तो एक बार थम्स अप कर दो भैया, मुझे पता चल रहा है कि हाँ जी ऑफर है। तो प्यारे दोस्तों, शर्त नंबर एक पर क्या ऑफर है? शर्त नंबर ए पर ऑफर है, देखो ये रहा, ए शर्त पर ऑफर है, लेकिन कंडीशन यह है कि ग्रेजुएशन में कम से कम पचपन परसेंट अंक रखता हो और प्रत्येक सप्ताह बच्चों के लिए न्यूनतम छह घंटे की क्लास लेने में कोई दिक्कत ना हो। तो प्यारे दोस्तों चेक करो क्या ये पहली शर्त के ऑफर में बात बन सकती है। तो मैंने कहा शर्त में बात बन जाएगी, दो कंडीशन है, कम से कम पचपन परसेंट अंक ले आए, और दूसरा कॉन्सेप्ट कहता है, दूसरा कॉन्सेप्ट कहता है प्यारे गुड्डा कि कम से कम मैराथन लेने में कोई दिक्कत ना हो। कितने घंटे की कमेंट करके बताएंगे? अभी मैंने आपको दिखाया क्वेश्चन यहां पर कह रहा है भैया आप घंटे की बात कर रहे हैं, ये बंदा तो बारह घंटे की मैराथन के लिए तैयार है, ग्रेजुएशन में छप्पन परसेंट अंक हैं, जबकि प्रत्येक सप्ताह बारह घंटे मैराथन के लिए तैयार है। अर्थात ये पहली शर्त में तो फेल था, पर पहली शर्त के ऑफर में पास था। पहली शर्त में फेल और ऑफर में पास। तो प्यारे बच्चे इस कंडीशन में आप मैंने आपको क्या बताया था, मामला कोचिंग के डायरेक्टर को भेजा जाएगा, मामला कोचिंग के डायरेक्टर को भेजा जाना है। प्यारे दोस्तों मुझे बता दो ये सवाल क्या समझ में आ चुका है आपको? मामला क्या बोलेंगे, मामला मामला डायरेक्टर को भेजा जाना है, मामला डायरेक्टर को, डायरेक्टर को भेजा जाना है, मामला डायरेक्टर को भेजा जाना है। प्यारे साथी बोलेंगे क्या बात समझ में आ चुकी है? मैंने अब तक केवल दो क्वेश्चन कराए हैं, केवल दो क्वेश्चन, फोकस ही नहीं है इस बात पे।
कि आप लोग, आप लोगों से मैं बोल दूं कि भाई इतने क्वेश्चन करा दूंगा, फोकस इतना है कि एक एक चीज समझ में आ रही है कि नहीं। प्यारे बच्चे बोलेंगे यहां तक कोई दिक्कत तो नहीं है। सभी प्यारे साथी बोल देंगे कोई दिक्कत तो नहीं है। सभी प्यारे साथी यहां तक बोलेंगे बात समझ में आ रही है कि नहीं। प्यारे बच्चे ठीक है। मेरे प्यारे दोस्तों अभी ये क्वेश्चनों का सिलसिला चलेगा, अभी मैं क्वेश्चनों का सिलसिला चलाऊंगा। और हां, साथ ही आप लोगों से आज एक दिल की बात कह रहा हूं प्यारे बच्चे, इस चीज को थोड़ा सा ध्यान आ जाओ। यहां पर क्वेश्चन में फिर से वही शर्तें हैं, क्वेश्चन में फिर से वही शर्तें हैं। एक बार गौर से समझने की कोशिश करना कि ये शर्तें क्या हैं, क्या कंडीशन है। प्यारे गुड्डा वही सेम शर्तें हैं इस सवाल की भी, वो आप लोगों ने कॉपी पर लिख ही ली होंगी, उसकी कोई दिक्कत नहीं है। मेरे प्यारे दोस्तों अगर मैं आप लोगों से कहूं, मेरे आप लोगों से कहूं तो प्यारे गुड्डा मैंने कहा उपरोक्त डी में एक कंडीशन, मतलब वही छूटे, क्वेश्चन अभी उसी कंडीशन पर उसी शर्त पर बेस्ड है। क्वेश्चन को गौर से आ जाओ, इस क्वेश्चन को ध्यान से, ये इसके ऑप्शन है और ये रहा क्वेश्चन आपके सामने। मेरे प्यारे वीर, मेरे प्यारे दोस्त, मेरे प्यारे मित्र, बताओ इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर कितना होगा। सभी प्यारे साथी जल्दी से बताएंगे सही जवाब क्या है। मैंने आप लोगों से क्या कहा क्वेश्चन में, मैंने आप लोगों से इस क्वेश्चन में एक छोटी सी बात बोली। मैंने बोला पहली शर्त को गौर से समझना। कह रहा है कि पहली शर्त क्या थी, पहली शर्त क्या थी कि कम से कम 60% अंकों से ग्रेजुएशन में पास होना चाहिए। 60% अंकों से ग्रेजुएशन में पास होना चाहिए। प्यारे दोस्तों एक बार चेक करो ग्रेजुएशन में इसके कितने हैं। मिस्टर राजन ने बीएससी में अड़सठ परसेंट अंक प्राप्त किए हैं। प्यारे गुड्डा 60% होने चाहिए थे, अड़सठ परसेंट अंक प्राप्त किए हैं, अड़सठ परसेंट, साठ होने चाहिए, अड़सठ परसेंट अंक प्राप्त किए हैं। पहली शर्त पास है। ग्रेजुएशन नहीं लिखा इसने, बट बीएससी लिखा है। और बीएससी का मतलब क्या है? बीएससी का मतलब ग्रेजुएशन ही होता है मेरे प्यारे दोस्तों, ध्यान से समझेंगे। मैंने आगे क्या बोला, दूसरी शर्त क्या है, एक छह दो हजार नौ को उसकी उम्र 24 वर्ष और 28 वर्ष के बीच हो। ये जो क्वेश्चन के आपको आंकड़े दिए हैं ये भी एक छह दो हजार नौ के ही होते हैं, जब डेट ऑफ बर्थ होती है उसी आधार के होते हैं। तो प्यारे दोस्तों मैंने क्या कहा, मैंने आप लोगों से कहा क्वेश्चन कह रहा है कि मिस्टर राजन की वर्तमान उम्र 27 वर्ष है। जो वर्तमान उम्र है वो 27 वर्ष है। गौर से समझना आगे की बात।
मैंने कहा 27 वर्ष है, 24 और 28 के बीच में चाहिए, 24 और 28 के बीच में चाहिए। प्यारे दोस्तों 27 वर्ष है, तो मैंने आप लोगों से कहा दूसरी शर्त भी इसकी एकदम एक्यूरेट है, एकदम बढ़िया है, शानदार है। प्यारे दोस्तों तीसरी शर्त क्या है, एक बार यहां पर आएंगे। तीसरी शर्त क्या थी, एक बार यहां पर आ जाओ। कम से कम 70% अंकों से चयन परीक्षा उत्तीर्ण होनी चाहिए। 70% अंकों से चयन परीक्षा उत्तीर्ण होनी चाहिए। मेरे प्यारे गुड्डा गौर से समझना, 70% अंक होने चाहिए। तो मुझे यह बताओ 70% अंकों से चयन परीक्षा उत्तीर्ण हो, यहां पर चयन परीक्षा में 95% अंक प्राप्त हैं। चयन परीक्षा में बोलेंगे 95% अंक प्राप्त हैं। तो मैंने आप लोगों से बोला तीसरी शर्त भी एकदम पास है, कोई दिक्कत नहीं है। प्यारे बच्चे बहुत बहुत प्यार, 6000 की कमी है, जब से कहा था 1500 पूरे हो चुके हैं मेरे प्यारे दोस्तों, 6000 की। आज देख लेंगे आज कितना प्यार है आपसे, कितना प्यार है, ये ऋण कभी नहीं चुकेगा। प्यारे बच्चे बहुत बहुत प्यार, बहुत बहुत आभार। मैंने कहा चौथी शर्त क्या थी, चौथी शर्त पर आ जाओ एक बार। सभी प्यारे वीर एक बार चौथी शर्त पर आएंगे और बताएंगे कि चौथी शर्त क्या है, किस तरीके से है। तो चौथी शर्त हमसे क्या बोली थी, कम से कम आठ पर आठ वर्षों का अनुभव हो। सवाल कह रहा है कम से कम आठ वर्षों का अनुभव हो। प्यारे बच्चे आठ वर्षों के अनुभव की बात करी है। यहां पर क्वेश्चन को गौर से देख लो। यहां पर प्यारे गुड्डा मेरे प्यारे साथी जो अनुभव है कंपटीशन के क्षेत्र में छह वर्षों का अनुभव है। चाहिए कितने का था, आठ वर्षों का अनुभव चाहिए, पर इसे केवल और केवल छह वर्षों का अनुभव है। मेरे प्यारे साथी ध्यान से समझना, ये चौथी शर्त में फेल हो चुका है। चौथी शर्त में ये वाला बंदा फेल हो चुका है। प्यारे दोस्तों क्या क्या कोई ऑफर चल रहा है? एक बार मेरे वीर बताएंगे क्या कोई ऑफर चल रहा है चौथी शर्त पर? जो बच्चे कह रहे हैं भैया चल रहा है, थम्स अप कर दो कि भैया हां चल रहा है, चौथी शर्त में ऑफर चल रहा है। एक बार मेरे सभी प्यारे वीर गौर से बताएंगे। तो चौथी शर्त में ऑफर देखो ये रहा, उपरोक्त डी में ऑफर तो है, लेकिन शर्त यह है कम से कम पांच वर्षों का अनुभव तो फिर भी हो यार, पांच वर्षों का अनुभव फिर भी होना चाहिए। क्वेश्चन को आगे पढ़ेंगे, कह रहा है तथा चयन परीक्षा में कम से कम पिचासी परसेंट अंक हो तो मामला कोचिंग के मैनेजर को भेजा जाएगा।
प्यारे गुड्डा गौर से समझना, दो कंडीशन है। अगर डी शर्त में आपको छूट चाहिए तो दो कंडीशन है। पहली, पांच वर्ष का अनुभव हो, पिचासी परसेंट अंक होने चाहिए चयन परीक्षा में। तो मैंने आप लोगों से कहा ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, इसे छह वर्षों का है, पांच वर्ष चाहिए और चयन परीक्षा में पिचानवे परसेंट ही अंक हैं। इसका मतलब हुआ मेरे प्यारे दोस्तों ऑफर में पास है। चौथी शर्त में फेल होना और चौथी शर्त के ऑफर में पास होना, इस बात का अंतर देखना ध्यान से। ऑफर में पास पर कहां जा रहा है मामला? तो यह कह रहा है, यह कह रहा है अगर ऐसा है तो मामला कोचिंग के मैनेजर को भेजा जाएगा। क्या बोला? मामला कोचिंग के मैनेजर को भेजा जाएगा। तो प्यारे दोस्तों आंसर आ गया है कि मामला मैनेजर को भेजा जाएगा। मेरे प्यारे वीरों, मैं उम्मीद करूंगा कि, कि पिछले क्वेश्चन की अपेक्षा यह क्वेश्चन और भी ज्यादा तरीके से समझ में आया होगा। पिछले क्वेश्चन की अपेक्षा यह क्वेश्चन और भी ज्यादा बेहतर तरीके से आपको समझ में आया होगा। मेरे सभी प्यारे वीर बोल दो, क्या इतनी सी कहानी समझ में आ चुकी है? सभी प्यारे साथी बोलेंगे बात समझ में आ रही है कि नहीं? बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, इतनी बात बराबर है, ओके है, बढ़िया तरीके से समझ में आ रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चल रहा हूं मैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चल रहा हूं और, और बोलो क्या नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए शर्तों को बदल दें, कंडीशन को बदल दें? प्यारे गुड्डा ध्यान से समझना, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की शर्तों को बदल रहे हैं। अब जो अगले तीन क्वेश्चन होंगे, प्रश्न संख्या चार, पांच, छह, निम्नलिखित जानकारी का ध्यानपूर्वक अध्ययन करें और नीचे दिए गए प्रश्न का उत्तर दें। प्यारे दोस्तों अब जो अब जो आने वाले तीन क्वेश्चन होंगे वो इस जानकारी के आधार पर होंगे। कॉपी में लिखते चलना प्यारे गुड्डा, इन जानकारियों को, जानकारियों को लिखते हुए चलना। सवाल क्या कह रहा है, एक चीज सुनो। सवाल कह रहा है कि एक संस्था द्वारा कॉलेज के प्रिंसिपल के चयन के लिए निम्न मानदंड है, उसे उसके पास क्या-क्या होना चाहिए वो, यानी कहने का मतलब सुनो कि क्या-क्या कंडीशन ओवरऑल निकल कर आई है, कंडीशन आई है। प्यारे दोस्तों इसे क्या प्रिंसिपल कॉलेज संस्था द्वारा कॉलेज के प्रिंसिपल के लिए चाहिए, अर्थात जो वैकेंसी निकली हुई है वो प्रिंसिपल की वैकेंसी निकली हुई है। प्यारे दोस्तों ध्यान से समझना, पहली शर्त क्या है, लिख लो इन्हें हिंट में एक बार कॉपी में। पहली शर्त है, पहली शर्त है, शॉर्ट में लिखते हुए चलना है ऐसे, जैसे पहली शर्त है किसी भी विषय में पीएचडी पूरी होनी चाहिए। शॉर्ट में लिख दो क्या होना चाहिए, किसी भी विषय में हो बट पीएचडी होनी चाहिए। दूसरा, एक संस्था में प्रधानाचार्य के रूप में कम से कम आठ वर्ष का कार्य अनुभव होना चाहिए। पहला था पीएचडी हो, दूसरा है as a principal, as a principal आठ वर्ष का कार्य अनुभव होना चाहिए। प्यारे दोस्तों बात समझ में आ रही है कि नहीं? मैंने आगे क्या बोला, मैंने आगे यहां पर बोला एक अक्टूबर 2016 को 45 वर्ष से कम और पैंसठ वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए। एक अक्टूबर 2016 को 45 और पैंसठ के बीच की आयु होनी चाहिए, ये इसका अर्थ निकलकर आ रहा है। सबसे पहले यहां पर समझेंगे चौथी शर्त क्या है। चौथी शर्त, साठ परसेंट अंकों के साथ स्नातकोत्तर और स्नातक की पढ़ाई पूरी होनी चाहिए। प्यारे बच्चे गौर से समझना, ये चार शर्तें आप लोगों को हर एक क्वेश्चन में देखनी होंगी। साठ परसेंट अंक होने चाहिए स्नातकोत्तर और स्नातक में। स्नातकोत्तर का मतलब है पोस्ट ग्रेजुएशन और स्नातक का मतलब है प्यारे साथी ग्रेजुएशन। बात आ रही है समझ में? गौर से सुनो। अब ध्यान से समझना, क्या कुछ ऑफर भी है शर्तों पर? हां जी, ए और बी यहां पर दिया है ना, तो ए और बी में ऑफर नहीं है, उपरोक्त फर्स्ट में ऑफर है और उपरोक्त सेकंड में। प्यारे गुड्डा पिछली बार ए बी इसलिए देख रहा था, देखो इस चीज को देख लिया करो। पिछले क्वेश्चन में क्या था, पिछले क्वेश्चन में यहां पर जो शर्तें थी वो ए बी सी डी के हिसाब से दी गई थी, ठीक है ना, ऐसे सुनना ध्यान से। तो मैंने आप लोगों से कहा ए बी सी डी के हिसाब से दी थी, तो ऑफर भी ए बी सी डी के हिसाब से था। इस बार आप लोगों ने देखा कि जो शर्तें दी गई हैं वो first second fourth third four के हिसाब से, तो ऑफर भी फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर के हिसाब से दिया जाएगा। हाँ भाई, तो प्यारे बच्चे कहने का मतलब यह हुआ, कहने का मतलब यह हुआ मेरे प्यारे साथी, कहने का मतलब हुआ कि कंडीशन ये है। बात आ रही समझ में, फर्स्ट सेकंड। अब आप लोग मुझे बता दो, फर्स्ट सेकंड की जो शर्तें थी वो ये थी, वो मैंने आपको लिखकर बता दी है। ये कह रहा है कि लेकिन, लेकिन अगर उसके पास पंद्रह से अधिक वर्षों का कार्य अनुभव है तो उसके मामले को संस्था के डीन के पास भेजा जाएगा।
आगे क्वेश्चन कह रहा है सेकंड में छूट है, लेकिन अगर उसके पास प्रशासन विभाग की जानकारी है तो उसके मामले को संस्था के अध्यक्ष के पास भेजा जाएगा। यह चीज हमसे बोली गई है। तो प्यारे साथी ध्यान से समझना, यह क्वेश्चन है। क्वेश्चन यह है आपके सामने, मुझे डिस्कस करके बताओ मेरे वीर क्या आंसर हो सकता है इस क्वेश्चन का जो आपके सामने इस समय बोर्ड पर लगा हुआ है। सभी प्यारे वीर एक बार जल्दी से बताएंगे। शर्त आपके सामने है, छूट आपके सामने है, ऑफर आपको दिया है, क्वेश्चन आपके सामने है। जल्दी से बताओ, गलत मत कर दियो। संदीप सिंह लिख रही है इसमें, गलत मत कर दिया, सवाल है, बोलो जल्दी से। सभी प्यारे साथी बोलेंगे एक बार, सभी प्यारे वीर एक बार जल्दी से क्वेश्चन के आंसर पर आएंगे। क्या हो सकता है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर, ध्यान से समझेंगे। तो मैंने आप लोगों से क्या बोला, एक बार आ जाते हैं, सवाल को समझ लेते हैं क्या कह रहा है। प्यारे बच्चे ध्यान से समझना, क्वेश्चन क्या कह रहा है। तो मैंने आप लोगों से कहा पहली शर्त को चेक करो, क्या पहली शर्त में बात बन रही है। पहली शर्त थी किसी भी विषय में पीएचडी पूरी होनी चाहिए। क्या बोला? किसी भी विषय में पीएचडी पूरी होनी चाहिए। तो प्यारे बच्चे इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि यहां पर क्वेश्चन बोल रहा है कि उनके पास, ध्यान से समझना, क्वेश्चन ने यहां पर कहा है कि उनके पास, उनके पास पीएचडी की डिग्री नहीं है। तो पहली शर्त फेल हो चुकी है। ये तो पहली शर्त में ही फेल हो चुका है, पहली शर्त में ही कोई मतलब दिक्कत हो गई है इसको, क्योंकि इसके पास तो पीएचडी की डिग्री ही नहीं है। दूसरा, दूसरी शर्त क्या थी? तो मेरे प्यारे वीरों दूसरी शर्त क्या थी? दूसरी शर्त थी कि एक संस्था में प्रधानाचार्य के रूप में कम से कम आठ वर्ष का कार्य अनुभव होना चाहिए। दूसरी शर्त थी का आठ वर्ष का कार्य अनुभव। तो यह कह रहा है कि उन्हें प्रधानाचार्य के रूप में सोलह हो आठ वर्ष का अनुभव चाहिए और इनको सोलह वर्ष का अनुभव है। तो प्यारे दोस्तों ये दूसरी में तो धड़ाधड़ पास है, कोई दिक्कत नहीं है। तीसरी शर्त क्या है? तीसरी शर्त है एक अक्टूबर 2016 को 45 वर्ष से कम और पैंसठ वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए। आओ आओ एक बार निकालते हैं इसका हिसाब किताब।
तो क्वेश्चन यहां पर कह रहा है कि वे उनसठ वर्ष के हैं, इसका मतलब क्या है? मैंने कहा था आंकड़े तो आपको एक अक्टूबर 2016 को ही दिए जाएंगे, तो 45 और पैंसठ वर्ष के बीच में ही उनसठ वर्ष होता है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब हो गया कि तीसरी शर्त में पास हो रहा है। चौथी शर्त को गौर से समझो, चौथी शर्त को गौर से समझो। चौथी शर्त क्या है? चौथी शर्त है 60 परसेंट अंक के साथ ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन। तो ध्यान से समझेंगे ये क्या कह रहा है। संदीप सिंह ने क्रमशः 70 परसेंट और पैंसठ परसेंट अंकों के साथ स्नातक और स्नातकोत्तर यानी बीएस बीएससी और मतलब ग्रेजुएशन और पोस्ट पोस्ट ग्रेजुएशन प्राप्त किया है। 70 और पैंसठ तो बड़ा नंबर है, बहुत बड़ा नंबर है। तो चौथी शर्त भी एकदम एक्यूरेट है, एकदम बढ़िया तरीके से सही चल रही है। तो प्यारे दोस्तों ये केवल पहली शर्त में फेल है। और पहली शर्त की अगर मैं बात करता हूं तो पहली शर्त पर चल रहा है एक लाजवाब सा ऑफर। आओ भैया, क्या ऑफर चल रहा है? ऑफर को तो चेक कर लो। फर्स्ट पर ऑफर चल रहा है कि फर्स्ट शर्त यह थी कि भैया पीएचडी हो, पर इसके पास नहीं है। लेकिन ऑफर यह है, ऑफर यह है प्यारे दोस्तों कि लेकिन अगर उसके पास पंद्रह वर्ष से अधिक का कार्य अनुभव है, पंद्रह वर्ष से अधिक का कार्य अनुभव है, तो यहां पर ऑफर की अगर बात करूं तो यह कह रहा है पंद्रह वर्ष से कार्य अधिक का अनुभव है तो मामले को संस्था के डीन को भेजा जाएगा। तो भैया इसके पास तो जो अनुभव है वो सोलह वर्ष का है, और तुम जानते हो सोलह वर्ष पंद्रह वर्ष से बड़ा ही होता है। तो जो जवाब हो जाएगा वो ये होगा कि ऑफर में पास है, मामला डीन को भेजा जाएगा। आपका हर डाउट क्लियर होगा, हर डाउट समझ में आएगा, परेशान मत हो। आपको यह तो विश्वास हो गया होगा कि टॉपिक हमको आने लग गया है, परेशान तो होना ही नहीं है। मैंने कहा मामला मामला डीन को डीन को भेजा जाएगा, मामला डीन को भेजा जाएगा। प्यारे बच्चे बात आ रही है समझ में? मुझे यह बताओ सभी प्यारे बच्चे, क्या मेरी बात समझ में आ रही है? प्यारे दोस्त एक और छोटी सी बात बता दो, क्या स्क्रीन पर थम्स अप करके यह बता दो, क्या स्क्रीन पर तुम्हें सब्सक्राइबर्स की यानी अपने परिवार की संख्या, जो आपके परिवार की संख्या है, जितना बड़ा आपका परिवार है वो दिखाई दे रही है? प्यारे दोस्त बताएंगे एक बार, क्या वो संख्या आप लोगों को दिखाई दे रही है? अगर हां तो आप लोग एक चीज तो देख लो कि इसकी स्पीड बिल्कुल नहीं बढ़ रही है। क्या तुम्हारे ऊपर प्यारे बच्चे, तुम्हारे विश्वास से जो मैंने शब्द बोले हैं, क्या आज नीचा दिखवा दोगे?
प्यारे बच्चे, एक एक बच्चे से नहीं कही मैंने, मैंने ये नहीं कहा कि भाई मैं चुन के कि ये पांच हजार बच्चे इनसे ही कह रहा हूं। मैं क्लास में मेरे जितने भी प्यारे बहन भाई हैं सबसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि सब इसमें थोड़ा सा सपोर्ट कर दो। मात्र मात्र लगभग बयालीस सौ की कमी है। प्यारे बच्चे, ये जितने भी प्यारे साथी क्लास देख रहे हैं, सोच के देखो बयालीस सौ की कमी है, अड़तालीस हजार लोग क्लास में हैं। प्यारे गुड्डा सोचो, अगर एक बच्चा एक बच्चे को भी जोड़ेगा तो भी कहीं ना कहीं नैया पार होगी। मैं फिर से बता देता हूं, जो लोग बाद में थे, ऐसे ही हम लोग बैठे हुए थे, कल संडे है, सब लोगों ने कहा भैया कल ग्यारह मिलियन हो जाएंगे। मेरे मुंह से एक ही शब्द निकला था कि आज ही होंगे। पता है क्यों? क्योंकि मैं आप लोगों पर अंधा भरोसा करता हूं। अब प्यारे बच्चे आपके हाथ में है, आप जैसे चाहोगे ऐसे कर लो, नीचा दिखवाना है तो नीचा दिखवा लो, और मैं गर्व से कह सकूं कि बोलो क्या बोल के आया था क्लास में। तो प्यारे बच्चे अब देख लो, आप लोगों के ऊपर है मेरी नैया। प्यारे बच्चे आप लोग जो चाहो वो बर्दाश्त है, पर पर मामले को सेट करवा दो तो मजा सा आ जावे, इतना जरूर कहूंगा भाई, मामले को सेट करवा दो तो मजा सा आ जाए। एक बार पूरी जी जान लगा दो, मामला बहुत दूर का नहीं है। अब चार हजार की दूरी रह गई है, केवल चार हजार की दूरी। प्यारे बच्चे आ जाएंगे एक बार नेक्स्ट क्वेश्चन पर चल रहा हूं, बिल्कुल सेम कंडीशन है, यही शर्तें हैं, आराम से देख लो, स्क्रीनशॉट ले लो चाहो तो। बाकी शर्तें आप लोगों ने लिखी ही होंगी, उसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है। शर्तें आप लोगों ने दिखी होंगी, कोई दिक्कत परेशानी उस बात में है नहीं। प्यारे दोस्तों मैं अगर आप लोगों से बात करूं, प्यारे साथी मैं आप लोगों से बात करूं तो ये इसके ऑफर है, ये भी आप लोगों को पता है, ठीक है। शर्तें ओके हैं, ऑफर आप लोगों का ओके है। प्यारे बच्चे बात करता हूं तो ये ऑप्शन हो गए और ये क्वेश्चन हो गया, बताएंगे इसका आंसर क्या है। मेरे सभी प्यारे वीर एक बार जल्दी से बताएंगे क्या इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। शर्त नंबर एक पर चर्चा कर लेते हैं, शर्त नंबर एक पर चर्चा कर लेते हैं कि शर्त नंबर एक क्या थी। शर्त नंबर एक पर आ जाते हैं। शर्त नंबर एक है कि किसी भी विषय में पीएचडी पूरी होनी चाहिए। तो मुझे यह बताओ कि किसी भी विषय में क्या इसकी पीएचडी, क्या इसकी पीएचडी पूरी है? तो आप लोग कहोगे हां जी। शिव शिवराम कृष्णन ने गणित में पीएचडी किया, भाई साहब गणित में पढ़ के आए हैं ये पीएचडी, तो ये तो बहुत अच्छी बात है, गणित में पीएचडी करके आए हुए हैं। प्यारे साथी, मेरे भैया, मेरी बहन, दूसरी शर्त पर आ जाओ। दूसरी शर्त क्या थी? तो दूसरी शर्त है एक संस्था में प्रधानाचार्य के रूप में कम से कम आठ वर्ष का कार्य अनुभव होना चाहिए। आठ वर्ष का कार्य अनुभव। ध्यान से बताओ मुझे एक बार कमेंट करके कि क्या ये दूसरी शर्त में पास है?
जल्दी से बोलो, क्या ये दूसरी शर्त में पास है प्यारे दोस्तों? मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं, ये दूसरी शर्त में पास है या नहीं है? यस और नो में बता दो, पास या फेल, जल्दी से बोलो। सभी प्यारे साथी एक बार जल्दी से बोलेंगे तो यहां पर क्वेश्चन को ध्यान से समझना, क्वेश्चन को ध्यान से समझना। क्वेश्चन यहां पर हम लोगों को फंसाना चाहता है और मेरे प्यारे प्यारे बहन भाई इस क्वेश्चन के अंदर फंस चुके हैं, इस क्वेश्चन के जाल में फंस चुके हैं। जितने भी लोग कह रहे हैं कि हां जी हां जी सही है सही है, बेटा ये बिल्कुल भी सही ना है, बिल्कुल भी सही नहीं है। दूसरी शर्त में इसका मामला बिगड़ता हुआ नजर आ रहा है मुझे। तुम कहोगे भैया क्यों नजर आ रहा है? मैं तुमसे एक बात कहूंगा, इसलिए मामला बिगड़ता हुआ नजर आ रहा है प्यारे दोस्तों, इसलिए बिगड़ता हुआ मामला नजर आ रहा है क्योंकि इसने एक चीज बोली थी कि भैया प्रधानाचार्य के रूप में आठ वर्षों का कार्य अनुभव होना चाहिए। तुम लोग कहोगे भैया आठ वर्ष का ही तो मांगा है, इसे तो सोलह वर्ष का अनुभव है और अभी वह प्रतिष्ठित संस्था में प्रधानाचार्य हैं। अब सुन लो मेरी कहानी, मेरी बात, मैं तुमसे क्या कहना चाहता हूं, यहां पे गौर से समझना। मैं तुमसे यहां से समझना कि मैं तुमसे कहना क्या चाहता हूं। प्यारे गुड्डा, इसने सोलह वर्ष का जो अनुभव बताया है, सोलह वर्ष का अनुभव जो बताया है वो प्रधानाचार्य में है या प्यारे दोस्तों ऐसे नॉर्मल टीचर है, इस बारे में कोई जानकारी नहीं दी गई है। क्वेश्चन को गौर से समझो। क्वेश्चन यहां पर कह रहा है शिक्षण में, शिक्षण में सोलह वर्ष का अनुभव है, एज ए प्रिंसिपल है, सोलह वर्ष का अनुभव है। हालांकि यह भी बोला है कि प्रतिष्ठित संस्था में अभी प्रधानाचार्य हैं, लेकिन कितने साल से प्रधानाचार्य, कितने साल से हैं प्रधानाचार्य, कितने साल से हैं? क्या सोलह साल से प्रधानाचार्य थे? भैया ये तो इसने नहीं बोला कि क्या, क्या सोलह साल से प्रधानाचार्य थे। जितने मेरे प्यारे साथी, मेरे प्यारे वीर बात को समझते जा रहे हैं वो थम्स अप करते जरूर चलना। मुझे इतनी सी बात बता दो, सोलह साल का जो अनुभव है शिक्षण के क्षेत्र में वो एज ए प्रिंसिपल ही है, क्या ऐसा कुछ भी बोला गया है? या मुझे यह बता दो कि ये जो प्रतिष्ठित संस्था में अभी प्रधानाचार्य हैं ये कितने वर्ष से प्रधानाचार्य हैं, क्या इस बारे में कुछ भी जानकारी है? प्यारे गुड्डा, इस क्वेश्चन का आंसर आएगा आंकड़े अपर्याप्त हैं।
आंकड़े अपर्याप्त हैं। अब तुम्हारे मन में एक क्वेश्चन आया होगा, तुम अब मुझसे एक क्वेश्चन बोलोगे, भैया आंकड़े अपर्याप्त क्यों लगा दिया? तुम बोलोगे भैया आंकड़े अपर्याप्त क्यों लगा दिया आपने, जबकि इस बात को तो सब लोग समझ सकते हैं, इस बात को तो सब लोग समझ सकते हैं कि यहां पर तो शर्त नंबर दो में, शर्त नंबर दो में ऑफर चल रहा है। प्यारे गुड्डा एक बात बताऊं, ऑफर हमेशा उन चीजों का लिया जाता है जिनमें आदमी फेल होता है। ऑफर हमेशा उन चीजों का लिया जाता है जिनमें आदमी फेल होता है, और यहां पर आदमी फेल नहीं है। तुम कहोगे पास है, मैंने कहा पास भी नहीं है। सच तो यह है मुझे पता ही नहीं है, सच तो यह है मुझे पता ही नहीं है कि आदमी पास है या आदमी फेल है। मैं कह ही नहीं सकता ना यार इस बात को, क्योंकि क्योंकि प्यारे दोस्तों सच तो यह है कि ये 16 वर्ष के कार्यकाल में से 8 वर्ष से कम से प्रिंसिपल हैं या 8 वर्ष से ज्यादा हो गई हैं इन्हें प्रिंसिपल बने हुए, इस बारे में जानकारी नहीं है। ये सारे आंकड़े टोटल ओवरऑल मेरे प्यारे गुड्डा। एक बार बोल दो, अब बात समझ में आ गई कि आंकड़े अपर्याप्त आंसर क्यों आया है। अब तुम्हें आगे की कोई शर्त चेक नहीं करनी है क्योंकि इस शर्त से पूरी जानकारी नहीं निकली है। फिर से बता रहा हूं, अगर शर्त में पास है तो पास है, शर्त में फेल है तो मैं ऑफर चेक कर लूंगा, लेकिन शर्त में पूरी बात ही ना बताए कह दे रहा तो मैं ऑफर चेक करके ही क्या करूंगा। ऑफर चेक जब किया जाता है जब शर्त में फेल होता है, और यहां पर फेल है इस बात की गारंटी नहीं, पास है इस बात की गारंटी नहीं, क्योंकि क्वेश्चन को गौर से देखो, क्वेश्चन यहां पर एक चीज कह रहा है कि 16 वर्ष का शिक्षण का एक्सपीरियंस है और फिलहाल प्रिंसिपल है। अब 16 वर्ष में से कितने तो ये नॉर्मल टीचर बन के रहे, कितने दिन ये कितने दिन ये प्रिंसिपल के पद पर रहे, हालांकि अभी प्रिंसिपल है ना तो मुझे ये पता चल रही कि 4 दिन से ही प्रिंसिपल है, हाँ ना मुझे ये पता चल रही कि इनको ज्यादा समय हो गया प्रिंसिपल बने, मैं कैसे कह सकता हूं, वो कंडीशन संभव ही नहीं है। प्यारे बच्चे बोलेंगे क्या बात समझ में आ रही है? तो इसका मतलब होगा आंकड़े अपर्याप्त हैं। मैं अगर जवाब की बात करता हूं तो यही करेक्ट आंसर होगा। बात समझ में आ गई होगी। ठीक है भाई, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चल रहा हूं, जल्दी से बताएंगे नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की भी शर्तें यही हैं प्यारे बच्चे, जल्दी से देख लो, शर्तें यहां पर ये हैं। उसके बाद ऑफर बिल्कुल सेम है, शर्त भी और ऑफर भी।
शर्त भी ऑफर है, सेम भी, ऑफर भी सेम है, शर्त भी सेम है। अब क्वेश्चन की आप लोगों से बात करता हूं कि क्वेश्चन क्या बनेगा। दो शर्त यहां पर एग्जामिनर ने मुझे दे दी है। क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, बताना इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। जल्दी से बताओ क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होने वाला है। मेरे सभी प्यारे वीर जल्दी से बताओ, सभी प्यारे वीर एक बार जल्दी से बताएंगे क्या आंसर हो सकता है इस वाले क्वेश्चन का, जो क्वेश्चन आपके सामने इस समय बोर्ड पर है। तो सभी प्यारे वीर एक बार गौर से देख लो और बता दो करेक्ट आंसर क्या है। बताओ भाई, सभी प्यारे वीरों से मैं अनुरोध करूंगा कि आंसर बताएं। ध्यान से समझो सभी प्यारे साथी, ध्यान से समझो। शर्त नंबर एक क्या थी? शर्त नंबर एक क्या थी चेक करते हैं। किसी भी विषय में पीएचडी पूरी होनी चाहिए। क्या बोला? किसी भी विषय में पीएचडी पूरी होनी चाहिए। चेक करो, कह रहा है नरसिम्हन ने पीएचडी पूरी कर लिया है। भाई साहब बहुत गजब, पूरी होनी चाहिए, पूरी कर ली है। वह छियालीस वर्ष का है। कहने का मतलब है कि अगर मैं उम्र की बात करता हूं तो 1 अक्टूबर 2016 को 45 वर्ष से कम और 65 वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए, 45 और 65 के बीच होना चाहिए और 46 वर्ष बीच का ही सिस्टम है। दूसरा वाला भी बिल्कुल करेक्ट जवाब हो जाएगा, दूसरा वाला भी करेक्ट जवाब होगा। तीसरा क्या है? तीसरा ऑफर क्या है? तीसरे ऑफर पर आ जाओ, तीसरे ऑफर पर आ जाओ। तीसरा ऑफर क्या है? मतलब तीसरी शर्त क्या है? तीसरी तो हमने ये अभी तीसरी बताई थी, दूसरी क्या है इस पे आ जाओ। एक संस्था में प्रधानाचार्य के रूप में कम से कम आठ वर्ष कार्य का अनुभव होना चाहिए। तो बताओ क्या आठ वर्ष कार्य का अनुभव है? कह रहा है कि प्रधानाचार्य के रूप में दस वर्षों का अनुभव है। क्या बोलेंगे? दस वर्षों का अनुभव है, तो तीसरी शर्त भी पास है, कोई दिक्कत नहीं। चौथी शर्त पर आ जाओ। चौथी शर्त क्या है उसे समझते हैं। चौथी शर्त कह रही है, चौथी शर्त कह रही है कि 60 परसेंट अंक के साथ ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन, स्नातकोत्तर बोलते हैं बेटा ग्रे, पोस्ट ग्रेजुएशन को, और स्नातक बोलते हैं ग्रेजुएशन को, होना चाहिए।
यानी पोस्ट ग्रेजुएशन और ग्रेजुएशन होना चाहिए। किसके साथ होना चाहिए? साठ परसेंट के साथ। यहां चेक करो एक बार, यहां पर नरसिम्हन ने पीएचडी पूरी कर ली है, छियालीस वर्ष के हैं और प्रधानाचार्य के रूप में दस वर्ष का अनुभव है। भाई चौथी शर्त में मैं ये नहीं कह सकता कि ये फेल है, फेल तो है ही नहीं जब जानकारी नहीं है तो। प्यारे साथी एक्चुअल में ना तो ये फेल, ना ये फेल, ना ये पास। एक बच्चा कह रहा है जी ऑल राइट, मुझे ये बता दो चौथी शर्त की क्या जानकारी है तुम्हारे पास, चौथी शर्त की जानकारी कितनी है, मैं ये पूछना चाहता हूं आपसे। चौथी शर्त की कोई भी जानकारी नहीं है, चौथी शर्त के आंकड़े ही नहीं आए। और ध्यान रखना, जब तक आंकड़े नहीं आते हैं तब तक ना तो मामला ऑफर में जाएगा, ना ही यूं कह सकता कि चयन नहीं होगा। आंकड़े नहीं आने का मतलब सीधा सीधा यही होता है कोई जानकारी नहीं है, अर्थात जवाब होगा आंकड़े अपर्याप्त हैं, आंकड़े अपर्याप्त हैं। मेरे कितने वीर ऐसे हैं जो बिल्कुल इस बात को खुल के अब कह रहे हैं भैया मजा आने लग गया अब इस टॉपिक में। मेरे कितने प्यारे वीर हैं ऐसे कि जो ये इस बात का दावा कर रहे हैं भैया अब तो बिल्कुल मजा आने लग गया है इस टॉपिक में, शानदार तरीके से सब कुछ समझ आने लग गया है, अब तो बहुत बढ़िया तरीके से कॉन्फिडेंस बढ़ रहा है, क्वेश्चन को बहुत आसानी से उड़ा दूंगा। कितने मेरे प्यारे वीर हैं ऐसे, बोल दो जल्दी से। बहुत बढ़िया, थम्स अप करने में क्यों कंजूसी कर रहे हो? अगर समझ में आए तो बोल दो ना, समझ में आ रहा है। प्यारे बच्चे जल्दी से बता दो क्या मजे आ चुके हैं? बहुत बढ़िया। अब हम अगले सवाल के लिए शर्त बदलना चाहते हैं, तो प्यारे बच्चे एक बार आ जाएंगे जल्दी से। शर्त बदलते हैं कि शर्त किस तरीके से बदली जा रही है, तो ध्यान से मेरे वीर आप लोग इस बात को समझेंगे। इस बार हम शर्त बदल चुके हैं, ध्यान से समझो। इस बार शर्त की संख्या बढ़ाकर मैंने पांच कर दी है, क्योंकि मुझे पता है कि अब चार शर्त आपके लिए चुटकी हो चुकी है, बहुत आराम से आप इन्हें कर सकते हैं। अब शर्त की जो टोटल संख्या है वो पांच है, ठीक है। शर्त नंबर एक पर आ जाते हैं। यहां पर सवाल को एक बार ऊपर पढ़ लेते हैं, क्या कह रहा है। एक संस्था में प्रबंधक एचआर का चयन करने की शर्तें दी गई हैं। मुझे यह बताओ, मैंने अभी इस सवाल में आपको तीन क्वेश्चन डिस्कस कराए, इस सवाल में पांच क्वेश्चन डिस्कस कराऊंगा, ठीक है। इसके आधार पर मैं आप लोगों को पांच क्वेश्चन डिस्कस कराऊंगा, यह बात ध्यान रखना। बात आ रही है समझ में? ठीक है। तो प्यारे साथी गौर से समझेंगे, अब सभी मेरे प्यारे वीर गौर से समझेंगे क्या हो।
बताओ भाई सभी प्यारे साथी, क्या हो जाएगा, कैसे करेंगे इसका जवाब? तो मैंने आप लोगों से बोला पहली शर्त है यथा 1 मार्च 2012 को कम से कम 30 वर्ष का और 35 वर्ष से अधिक का ना हो, यानी 30 और 35 के बीच की आयु होनी चाहिए 1 मार्च 2012 को। बात आ रही है समझ में? आगे क्वेश्चन क्या कह रहा है, ग्रेजुएशन में किसी भी अनुशासन में कम से कम 60% अंक मिले हों। सवाल कह रहा है अनुशासन में ग्रेजुएशन में कम से कम 60% अंक मिले हों, कार्मिक प्रबंधन हो, एचआर में पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री हो। ये जो बेटा लगे हुए ना ऐसा डंडा से, इनका मतलब है ऑब्लिक, यानी या तो इधर वाली चीज हो या इधर वाली चीज हो, वो चल जानी चाहिए। तो सवाल कह रहा है कार्मिक प्रबंधन एचआर पोस्ट ग्रेजुएट में डिप्लोमा में कम से कम पैंसठ प्रतिशत अंक मिले होने चाहिए। कम से कम कितने? पैंसठ प्रतिशत अंक मिले होने चाहिए, ये बात हमसे बोली है। प्यारे गुड्डा, यहां पर चौथी शर्त की बात करता हूं, तो चौथी शर्त को एक बार ध्यान से समझना। चौथी शर्त क्या है, गौर से सभी प्यारे वीर एक बार गौर से सुनेंगे। कह रहा है कार्मिक प्रबंधन एचआर पोस्ट में ग्रेजुएट में आ, कम से कम पैंसठ प्रतिशत अंक इसे मिले हुए होने चाहिए। सवाल को एक बार गौर से समझना। कह रहा है किसी संस्था के कार्मिक एचआर विभाग में योग्यता प्राप्ति के बाद कम से कम कम से कम पांच वर्ष का कार्य अनुभव होना चाहिए। प्यारे बच्चे, ये पांच शर्तें हो गई। छठी शर्त को ध्यान से पढ़ो, पचास प्रतिशत नंबर तो कम से कम होने चाहिए चयन परीक्षा में। जो पेपर हुआ है कम से कम पचास प्रतिशत अंक होने चाहिए। चयन परीक्षा में कम से कम पचास प्रतिशत अंक होने चाहिए। ध्यान से समझेंगे मेरे प्यारे वीर, ये बात समझ में आ गई। अब यहां पर हमें ऑफर दे रहा है। ऑफर क्या दे रहा है? हमें जो ऑफर दिया, ये number first second third Roman अंक में है, तो यहां रोमन अंक वाला ही ऑफर है। उपरोक्त सेकंड में ऑफर है, लेकिन सेकंड में ऑफर क्या है? लेकिन उसे ग्रेजुएशन में किसी भी अनुशासन में कम से कम पचपन प्रतिशत अंक मिले हो और कार्मिक प्रबंधन एचआर में पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री डिप्लोमा के कम से कम 70 परसेंट अंक मिले हो तो मामला जीएम या एचआर को भेजा जाएगा। मामला जीएम या एचआर को भेजा जाएगा। ध्यान से समझेंगे, मामला उपरोक्त फोर का समझो, मामला उपरोक्त फोर का समझो, लेकिन योग्यता प्राप्ति के बाद कम से कम चार वर्ष का कार्य अनुभव होना चाहिए और उसमें से कम से कम दो वर्ष उप प्रबंधक एचआर के तौर पर हो तो मामला प्रेसिडेंट को, प्रेसिडेंट एचआर को भेजा जाएगा। मेरे प्यारे वीर, क्या यह बात समझ पा रहे हैं? ध्यान से सभी प्यारे वीर एक बार गौर से समझना, क्या इतनी सी बात समझ पा रहे हैं आप लोग? बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। ठीक है प्यारे वीर, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। बताओ भाई, तो प्यारे बच्चे पहला क्वेश्चन आ रहा है बोर्ड पर, कर दो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। मेरे सभी प्यारे वीर एक बार जल्दी से बोलेंगे क्या आंसर होने वाला है। सभी प्यारे वीर, कौन कौन को भरोसा है कि मैं इस क्वेश्चन का आंसर कर सकता हूं अपने आप पर? जल्दी से बताओ, मेरे किस किस प्यारे साथी को भरोसा है कि भैया मैं कर सकता हूं? यह क्वेश्चन तो बहुत आसान है मेरे लिए। गौर से देखेंगे, हर एक शर्त को चेक करेंगे। शर्त नंबर एक पर आ जाओ, शर्त नंबर एक पर आ जाओ कि शर्त नंबर एक क्या थी। शर्त नंबर एक थी कि एक तीन दो हजार बारह को तीस और पैंतीस के बीच की उम्र हो। तो चेक करो इसकी उम्र कितनी है। रीता भट्ट का जन्म 25 जुलाई 1978 को हुआ। अब सबसे पहला काम यह है कि जब 25 जुलाई 1978 को जन्म हुआ है तो मैं सबसे पहले यहां पर यह चीज निकालूंगा, यह चीज निकालूंगा कि इसकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो कितनी है। प्यारे बच्चे अगर मैं बात करूं तो मुझे 1 मार्च 2012 को चाहिए, मुझे चाहिए 1 मार्च 2012। मैंने तुम्हें सिखाया था उल्टा लिखते हैं, 1 मार्च 2012 उल्टा लिखते हैं। यहां पर कह रहा है 25 जुलाई 1978, तो यहां पर मैंने कहा 25 तारीख, जुलाई का मतलब कौन सा महीना, जुलाई का मतलब हो जाएगा सातवां महीना और 1978 यहां पर आ जाएगा। बात समझ में आई कि नहीं आई?
सवाल को यहां पर गौर से समझेंगे। तो मैंने आपको बताया था कि जब हम डेट ऑफ बर्थ निकाल रहे होते हैं तो प्यारे बच्चे यहां पर क्वेश्चन कह रहा है, यहां पर क्वेश्चन कह रहा है कि एक में से 25 तो घट नहीं रहा, एक में से 25 नहीं घट रहा, तो क्या बोला, हासिल लेते हैं, हासिल ले लो। तो ये तीसरा महीना, तीसरा महीना होता है जनवरी फरवरी मार्च। तो मार्च कितने का होता है, मार्च होता है 31 का, तो हासिल 31 ले लो। हालांकि बहुत सारे लोग ऐसे भी बता देते हैं कि 30 भी ले सकते हैं, 30 का भी कॉन्सेप्ट, क्योंकि महीने में 30 दिन होते हैं तो 30 का भी कॉन्सेप्ट बहुत सारे लोग रख लेते हैं, 31 का भी रख सकते हो, यहां कोई दिक्कत नहीं है। तो प्यारे बच्चे ये हो जाएगा 31 रखूंगा तो ये एक में आके 32 हो जाएगा और ये रह जाएगा केवल कितना, 2, और 32 में से 25 घटाऊंगा तो 7 हो जाएगा ये, और 2 में से 7 नहीं घट रहा, 2 में से 7 नहीं घट रहा तो इधर से हासिल ले लो, 2012 का क्या रह गया 2011, और इधर इधर प्यारे साथी 12 में 2 जुड़ गए तो ये हो गया 14, 14 में से 7 गए तो 7, और 11 में से 8 गए 3, 10 में से 7 गए तो 3, 33 वर्ष 7 महीना और 7 दिन बन रही है। 30 और 35 के बीच में ही आए रहा है 33 वर्ष 7 महीना और फलाने दिन। बताओ बात आई समझ में कि नहीं? पहली शर्त एकदम ओके है, दूसरी शर्त पर आ जाओ, दूसरी शर्त पर आ जाओ। दूसरी शर्त यह है कि ग्रेजुएशन में किसी भी अनुशासन में ग्रेजुएशन में होने चाहिए 60%। तो ग्रेजुएशन में क्या 60% है? भाई साहब ग्रेजुएशन में 62% अंक है, 62% पास हो गया, ग्रेजुएशन में 62% अंक लेकर आया है। प्यारे दोस्तों तीसरी शर्त पर आ जाओ। तीसरी शर्त क्या है? कह रहा है कि कार्मिक प्रबंधन एचआर पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री में कम से कम 65% अंक हो। इसके कितने? यहां पर कह रहा है प्रबंधन में पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा में 65%, इतने ही चाहिए, तीसरी शर्त में पास है। चौथी शर्त क्या है? चौथी शर्त पर आ जाओ। किसी संस्था के कार्मिक एचआर विभाग में योग्यता प्राप्ति के बाद कम से कम 5 वर्ष का अनुभव हो, 5 वर्ष का। सवाल यहां पर कह रहा है कि पोस्ट ग्रेजुएशन करने के बाद एक संस्था के कार्मिक विभाग में पिछले 6 वर्षों से कार्यरत है, 5 वर्ष का अनुभव चाहिए, 6 वर्ष का है, यह भी शर्त बिल्कुल पास है। पांचवी शर्त क्या है, इस पर आ जाओ। पांचवी शर्त है चयन परीक्षा में कम से कम 50% अंक हो। तो मुझे बताओ चयन परीक्षा में इसके कितने हैं? 55% हर एक शर्त में पास है। जवाब होगा चयन किया जाना है। प्यारे बच्चे क्या बोलेंगे? जवाब हो जाएगा चयन किया जाना है। मेरे सभी प्यारे वीर बता दो क्या समझ में आ चुका है क्वेश्चन बेहतर तरीके से क्या समझ में आ चुका है?
बता दो भाई जल्दी से, बात समझ में आई। सिलेक्शन हो गया इसका, सिलेक्शन हो गया इसका। सोचो तुम्हें क्वेश्चन करके कितनी खुशी हो रही है, इसका सिलेक्शन हो गया। तो सच बताना कितने लोग ऐसे हैं जो सही चीज का हर एक राइट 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 करते गए और लास्ट में बोले भैया सिलेक्शन हो गया इसका, चयन किया जाना है, मजा ही आ गया क्वेश्चन करके। सोचो अगर इसके सिलेक्शन पे तुम्हें इतना मजा आ रहा है मेरे वीर, जिस दिन तुम्हारा सिलेक्शन होगा उस दिन कितना मजा आएगा, उस दिन कितना मजा आएगा। चयन शब्द ही बेहतरीन है, इसके मायने ही अलग होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाओ। आज की क्लास के अगले सवाल पर मैंने बताया था पांच क्वेश्चन कराऊंगा इस जानकारी से। सेम जानकारी है, सेम ऑफर है। आप लोगों ने स्क्रीनशॉट लिया है कि नहीं लिया है अब तक? स्क्रीनशॉट लेते रहो, जानकारी को लिखते चलो, ध्यान से समझते हुए चलना, सवाल को गौर से समझेंगे। यहां पर ये इसके ऑफर हो गए और प्यारे साथी ये हो गया आज की क्लास का अगला क्वेश्चन। बोल दो आंसर क्या है जल्दी से, तुम कर दो भाई इस क्वेश्चन का आंसर जल्दी से। बताओ भाई सभी प्यारे साथी, सभी प्यारे वीर बताओ, सभी प्यारे वीर एक बार बोल दो जल्दी से, क्या बात समझ में आ रही है या नहीं? प्यारे वीर गौर से सुनो, सवाल को एक बार ध्यान से समझना, क्वेश्चन क्या कह रहा है, सवाल को क्या ध्यान से समझना क्या कह रहा है सवाल बताओ। सवाल की पहली शर्त को गौर से समझेंगे, पहली शर्त को यहां पर गौर से समझेंगे, क्वेश्चन क्या कहना चाहता है, एक बार बहुत प्यार से बहुत ही तरीके से क्वेश्चन को समझना है प्यारे गुड्डा। क्वेश्चन को ध्यान से समझें, पहली शर्त को ध्यान से पढ़ें। एक तीन दो हजार बारह को कम से कम तीस और पैंतीस के बीच का होना चाहिए, तीस और पैंतीस के बीच का होना चाहिए। तो इसकी डेट ऑफ बर्थ है आठ अगस्त उन्नीस सौ अस्सी। अशोक प्रधान जी हैं ये, जन्म है इनका आठ अगस्त उन्नीस सौ अस्सी का। मैं सवाल की अगर बात करता हूं तो मुझे एक मार्च दो हजार बारह का आंकड़ा चाहिए, मुझे आंकड़ा चाहिए एक तारीख मार्च का महीना और दो हजार बारह। मैं पहले निकाल रहा हूं कि इनकी क्या जानकारी है, ध्यान से समझ।
तो मैंने आप लोगों से कहा 8 अगस्त 1980, 8 तारीख अगस्त का महीना मतलब आठवां, 1980 मतलब ये, मैंने कहा ये वैल्यू चाहिए। तो यहां पर क्वेश्चन को गौर से समझेंगे। जैसे ही मैंने यहां पर वैल्यू बोली तो ये कह रहा है एक में से 8 नहीं जा रहा, एक में से ये कह रहा है कि 8 नहीं जा रहा। तो प्यारे बच्चे मैं आप लोगों से बोलूंगा हासिल ले लो मार्च का, तो 31 दिन होते हैं, एक आ गया तो ये 32 हो गए, और यहां पर रह गया केवल और केवल 2, 32 में से 8 गए तो वैल्यू आ गई 24। वैल्यू बोलेंगे कितनी हो गई, 24 हो गई। मैंने कहा 2 में से 8 नहीं जा रहा, तो इधर से हासिल 12, 12 और 2 14। प्यारे दोस्तों 12 ही तो हुए, ये 2011 रह गए। तो मैंने कहा 14 में से 8 गए तो कितना आ गया 6, और एक का एक आया, और 11 में से 8 गए 3, 31 साल 6 महीना 24 दिन का ये आदमी, और 30 और 35 के बीच में ही होता है इतना सिस्टम। तो जो जवाब हो जाएगा, जवाब हो जाएगा वो ये होगा पहली शर्त में तो पास है। दूसरी शर्त क्या है, दूसरी शर्त को चेक करो, दूसरी क्या है, दूसरी शर्त क्या थी ये चेक करते हैं। ग्रेजुएशन में किसी अनुशासन में 60% अंक हो, यानी कि ग्रेजुएशन में जो इसके नंबर हैं वो नंबर 60% होने चाहिए। तो प्यारे साथी क्या बोलेंगे, ग्रेजुएशन में 60% होने चाहिए। यहां पर क्वेश्चन क्या कह रहा है, यहां पर कह रहा है उसे ग्रेजुएशन में 62% अंक मिले हैं, दूसरी शर्त में भी पास है। 60% चाहिए, 62% मिले हैं प्यारे दोस्तों। तो मैंने आपसे क्वेश्चन क्या बोला, सवाल करा है कि कार्मिक प्रबंधन एचआर में पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री डिप्लोमा से कम से कम कितने नंबर चाहिए, 65% अंक होने चाहिए इसमें, और इसके कितने हैं। यहां पर क्वेश्चन कह रहा है 67% अंकों के साथ कार्मिक प्रबंधन में पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री पूरी करने के बाद, ठीक है, इसका मतलब यह हुआ तीसरी शर्त में भी ये वाला बंदा बिल्कुल पास है। चौथी शर्त पे आ जाओ, चौथी शर्त क्या थी इस पे आ जाओ। तो चौथी शर्त है किसी संस्था के कार्मिक एचआर विभाग में योग्यता प्राप्ति के बाद कम से कम 5 वर्षों का कार्य अनुभव होना चाहिए। यहां पर क्वेश्चन क्या कह रहा है, यहां पर क्वेश्चन कह रहा है कि करने के बाद वह पिछले 4 वर्षों से एक संस्था के कार्मिक विभाग में कार्यरत हैं। प्यारे दोस्तों आगे कह रहा है अपने पूरे अनुभव से वह पिछले 2 वर्ष से उप प्रबंधक एचआर के रूप में कार्य कर रहा है, और इसे कितना चाहिए था, इसे कम से कम 5 वर्ष का अनुभव चाहिए था, लेकिन इस प्यारे साथी को कितने वर्ष का अनुभव है, केवल 4 वर्ष का। तो चौथी शर्त में, चौथी शर्त में अगर मैं आप लोगों से बोलूं कि चौथी शर्त में क्या है, तो प्यारे साथी चौथी शर्त में, चौथी शर्त में ये वाला बंदा जो है बिल्कुल फेल हो गया है। चौथी शर्त में कहां गया सवाल, ये रहा, चौथी शर्त में फेल है। कारण क्या है फेल का? कारण यहां पर क्या है, ध्यान से समझना। तो क्वेश्चन यहां पर यह कह रहा है कि अगर मैं क्वेश्चन को देखता हूं तो क्वेश्चन को यहां पर देखता हूं तो क्वेश्चन यहां पर कह रहा है चौथी शर्त में फेल है। क्यों फेल है? क्योंकि उसे चाहिए थी पांच वर्ष और यहां पर कह रहा है पिछले चार वर्षों से एक संस्था कार्यरत विभाग कार्यरत है, अपने पूरे अनुभव से वह पिछले दो वर्ष से एचआर के पद पे कार्य कर रहा है। कोई बात नहीं है, कहने का मतलब यह है कि इसे अनुभव जो है वो कम है। और आगे की शर्त क्या है? आगे की शर्त है चयन परीक्षा में कम से कम 50% अंक मिले हों। तो चयन परीक्षा में से कितने मिले हैं? सवाल कह रहा है कि अट्ठावन प्रतिशत मिले हैं, यानी कहने का मतलब है कि पांचवां वाला बिल्कुल सही है। तो चौथी वाली शर्त फेल है, चौथी वाली शर्त फेल है प्यारे दोस्तों। क्या चौथी शर्त पर कोई ऑफर लगा हुआ है? क्या चौथी शर्त पर कोई भी ऑफर लगा हुआ है? तो प्यारे दोस्तों चौथी शर्त का ऑफर चेक कर लेते हैं। चौथी शर्त पर यह रहा ऑफर। कहने का मतलब है यह कह रहा है लेकिन योग्यता प्राप्ति के बाद कम से कम चार वर्ष का कार्य अनुभव हो। तो चार का तो इसे है ही, चार का तो इसे है ही। कह तो रहा है कि कह तो रहा है ग्रेजुएट डिग्री पूरी होने के बाद पिछले चार वर्ष से एक संस्था के कार्मिक विभाग में कार्यरत है, चार वर्ष का अनुभव तो इसे है। अब आगे क्वेश्चन यहां पर यह कह रहा है चार वर्ष का अनुभव तो इसे है, लेकिन प्यारे साथी आगे कंडीशन ये भी तो है कि उससे में से कम से कम दो वर्ष उप प्रबंधक के तौर पर कार्य किया हो तो भैया प्रेसिडेंट एचआर को भेजा जाएगा। क्या दो वर्ष उप प्रबंधक यानी एचआर के रूप में कार्य किया है? अगर किया है तो प्रेसिडेंट एचआर को भेजा जाएगा। तो यहां पर क्वेश्चन कह रहा है कि हां, सवाल कह रहा है अपने पूरे अनुभव से वह पिछले दो वर्ष, पढ़ो इस लाइन को, दो वर्ष से उप प्रबंधक एचआर के रूप में कार्य कर रहा है। इसका मतलब हुआ शर्त में फेल है चौथी में, लेकिन चौथी शर्त पर जो ऑफर दिया गया था प्यारे दोस्तों उसमें उसमें पास है। चौथी शर्त में फेल है पर चौथी शर्त पर जो ऑफर दिया गया है उस ऑफर के हिसाब से चेक करता हूं तो ये पास है। मेरे प्यारे दोस्तों तो कहां जाएगा इसका मामला? मामला प्रेसिडेंट एचआर को भेजा जाएगा। सवाल कराए कि मामला मामला प्रेसिडेंट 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 एचआर को एचआर को भेजा जाएगा।
बात बोलेंगे सभी प्यारे साथी, क्या समझ में आ चुकी है? सभी प्यारे वीर एक बार बोलेंगे, क्या बात समझ में आ चुकी है? बोल दो, क्या इतनी सी कहानी समझ में आ चुकी है? चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज की क्लास के अगले क्वेश्चन पर बढ़ जाते हैं। आज की क्लास का अगला सवाल, जानकारी सेम है, ऑफर सेम है, क्वेश्चन यहां है, बताओ इसका आंसर क्या है। सभी प्यारे साथी एक बार जल्दी से बताएंगे क्या आंसर हो सकता है। सभी प्यारे साथी एक बार जल्दी से बताएंगे क्या आंसर हो सकता है। गौर से समझ लो और बता दो। सभी प्यारे वीर बताएंगे एक बार इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, करेक्ट जवाब बोलेंगे। बताओ भाई सभी प्यारे साथी, सभी प्यारे साथी बता दो क्या आंसर हो सकता है। बोलो भाई सभी प्यारे वीर, जल्दी से बोलेंगे एक बार सभी प्यारे वीर, क्या बात समझ में आ रही है? आवाज बता दो भाई एक बार, आ रही है कि नहीं? आवाज तो दिखाता रहे भाई भानु। सभी प्यारे वीर एक बार बताएंगे क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। सवाल के पहले ऑफर को, पहले क्वेश्चन को, पहली शर्त को चेक करो। पहली शर्त क्या थी? पहली शर्त है यथा एक तीन दो हजार बारह को कम से कम तीस वर्ष और पैंतीस वर्ष से अधिक ना हो। कम से कम तीस वर्ष और पैंतीस वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए। गौर से समझेंगे, एक तीन दो हजार बारह के आंकड़े हैं, एक तीन दो हजार बारह के आंकड़े हैं, गौर से समझना। तो मैंने आप लोगों से कहा एक तीन दो हजार बारह, एक तारीख, एक तारीख को यहां लिखा, तीसरा महीना, जवाब में यहां पर लिखूंगा दो हजार बारह। सवाल करा है चार मार्च उन्नीस सौ छिहत्तर है इसकी डेट ऑफ बर्थ, तो चार तारीख मार्च का मतलब तीन, उन्नीस सौ छिहत्तर मतलब कि ये दिन निकालने आ रहे हैं ना तुम लोगों को, दिन निकालने बता दो, क्या दिन निकालने में कोई दिक्कत तो नहीं है? प्यारे वीर तुमको एक छोटी सी जानकारी दे देता हूं, वैसे तो तुम लोगों को पता ही होगा, स्क्रीन पर तुम लोग खुद देख भी रहे हो। प्यारे बच्चे अब एक हजार की कमी है, मात्र एक हजार की कमी है। सबसे धन्यवाद तो खैर आपका मैं फाइनल होके ही करूंगा, पर सच बता रहा हूं मजा से ही आ जाएगा आज अगर तुम लोग इस मंजिल को छू लेते हो। प्यारे वीर लास्ट लास्ट चक्कर शुरू हो चुका है। अब देखने वाली बात यह है कि एक हजार को तुम कितनी देर में पूरा कर देते हो। प्यारे वीर नौ सौ पचास की कमी है केवल, केवल 950 लोग आते ही हम एक इतिहास रच देंगे कि इतनी जल्दी इस क्लास में, और याद रहेगा ये हमेशा के लिए कि 11 मिलियन यूपी पुलिस की क्लास में हुए थे। प्यारे बच्चे, एक बार सभी प्यारे वीर, मेरे प्यारे दोस्त जो अब तक अब तक भी इस इस कहीं ना कहीं मैं कहूंगा कि इस चीज में अब तक भागीदार नहीं है, तो प्यारे बच्चे एक बार सभी प्यारे वीर जल्दी से क्लास को एक बार जितने लोगों ने तुमने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तुम भी कर लो। और प्यारे वीर तुम्हारा कोई दोस्त, चाहने वाला, चाहने वाली कोई तो यार एक आदमी तो तुमने अपनी जिंदगी में ऐसा बनाया ही होगा जो तुम्हारी बात मानता होगा। और किसी की जिंदगी में दस दस है तो भैया <laughs> वो दस दस रुपए भी करवा सके, कोई दिक्कत नहीं है। एक बार जल्दी से, ठीक है। बहुत बहुत प्यार आप सभी लोगों के लिए, हंसी मजाक की बातें हैं, 900 की कमी है। एक बार सभी प्यारे वीर तीव्र गति से कर दो, ध्यान से समझो, सभी प्यारे वीर गौर से समझेंगे। तो एक में से चार तो नहीं घट रहा है, तो जैसे ही एक में से चार नहीं घट रहा है तो मैं क्या करता हूं, हासिल लेता हूं। मैं जैसे ही हासिल लूंगा प्यारे दोस्तों, तो यहां पर मुझे पता है कि हासिल लेंगे तो ये तीसरा महीना मार्च का इकतीस होते हैं, एक में जुड़ के ये, ये संख्या तो बन जाएगी बत्तीस, और ये कितनी रह जाएगी, ये केवल दो रह जाएगी। बात आ रही है समझ में? ये संख्या केवल दो रह जाएगी। तो प्यारे बच्चे मैंने आप लोगों से बोला बत्तीस में से चार गए तो ये वैल्यू आठ हो गई, बत्तीस में से चार गए तो फिर ये वैल्यू आठ हो जाएगी। मेरे प्यारे वीर अगर मैं यहां पर चेक करता हूं तो दो में से तीन नहीं जा रहा है, दो में से तीन नहीं जा रहा है, और अगर दो में से तीन नहीं जा रहा है तो हासिल लेंगे, ये 2011 रह जाएगा, एक वर्ष इधर चला गया, इसका मतलब 12 महीने, तो ये 14 हो गया, 14 में से तीन गया तो 11, 11 में से 6 गए 5, और 10 में से 7 गए तो 3। 35 वर्ष 11 महीना 8 दिन है जनाब, ये 35 वर्ष 11 महीना और 8 दिन है। तो मैंने आप लोगों से बोला यहां पर एक चीज चेक करो, अगर उम्र की बात है तो 30 वर्ष और 35 वर्ष के बीच की चाहिए। क्या बोलेंगे भैया जी तुम तो ओवर एज हो। क्या बोलेंगे, तुम तो ओवर एज हो। ओवर एज का मतलब समझ रहे हैं, ये ये निर्धारित उम्र से ज्यादा उम्र का है। 35 उम्र मैक्सिमम है, ये 11 महीना 8 दिन ओवर है। पहली शर्त में हो चुके हैं ये फेल, और पहली शर्त पर कोई ऑफर चल रहा है या नहीं चल रहा है वो चेक कर लो। पहली शर्त पर क्या कोई ऑफर है? तो प्यारे बच्चे ऑफर है केवल सेकंड शर्त पर और फोर शर्त पर। अरे यार मेरे भाई आलोक वर्मा, तू मेरे दोस्त ऐसी शर्त में फेल हुआ है जिस पे ऑफर भी ना है।
भाई साहब ऐसी पानी भी ना मांगो यार, तो यो मान लो यार, ऐसी शर्त में बिल्कुल फेल करा है जिस पे ऑफर तक नहीं दिया है। इसका मतलब बात सीधी सी हो जाएगी। तो प्यारे दोस्तों इसका मैं कह जाऊंगा चयन नहीं किया जाना है। क्या बोलेंगे? जवाब हो जाएगा चयन नहीं किया जाना है। तुम कहो भैया और शर्तन ने ना कर रहे चेक, तुम मुझे ये बताओ और में अब ये पास भी हो जाएगा तो फिर क्या कर लेगा ये? अब तो इसका कुछ नहीं है, चयन नहीं किया जाना है। ये बाकी शर्त में पास भी हो जाएगा ना तो भी ये कुछ नहीं कर सकता। अब तो जवाब बस यही है, चयन नहीं किया जाना है, क्योंकि ये एक ऐसी शर्त में है जिस पर कोई ऑफर भी नहीं है, चयन नहीं किया जाना है। ठीक है, सभी प्यारे वीर बोलेंगे बात आई समझ में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक बार नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाओ। आज की क्लास का अगला सवाल प्यारे वीर इसी पर आधारित है, गौर से देख लो शर्तें क्या है। दो क्वेश्चन और बचे हैं अभी इस शर्त पर, फिर अगली शर्त लगा दूंगा मैं, लेकिन जब तक तुम्हें रटवा ना दूं इस टॉपिक को, क्या था ना फेवरेट बना दूंगा इस टॉपिक को, तो फेवरेट बनाने की कहीं नहीं यही बनाना ही है। सभी प्यारे वीर एक बार जल्दी से बता दो क्या बात समझ में आ रही है? सभी प्यारे वीर एक बार जल्दी से बताएंगे क्या ये क्वेश्चन समझ में आ रहा है? तो एक बार सभी प्यारे साथी आ जाओ, क्वेश्चन का जवाब क्या होगा ध्यान से बोलेंगे। पिछला सवाल का आंसर आ गया है, चयन नहीं किया जाना है। बिल्कुल सेम शर्तें हैं, सेम ऑफर हैं। ये बताओ शर्त वगैरह ऑफर वगैरह सब लिखे चुके हैं क्या आप लोग? सभी प्यारे वीर बता दो शर्त ऑफर सब कुछ लिख चुके हो ना? ठीक है, बहुत बढ़िया। तो प्यारे साथी आ जाओ एक बार, ये ऑप्शन है और ये क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन आ चुका है आपके सामने, देखते हैं क्या इस क्वेश्चन से पहले ही 11 मिलियन का आंकड़ा पूरा होगा। एक बार आ जाओ भैया, थोड़े से रुक जाइए, थोड़े हल्के हल्के ही करो, पहले इस क्वेश्चन कंप्लीट कर लेते हैं। <laughs> आ जाओ पहली शर्त पर। पहली शर्त क्या है, क्वेश्चन को ध्यान से समझेंगे। पहली शर्त क्या होने वाली है? स्वैप, पहली शर्त पे तो आओ, पहली शर्त क्या थी, वहां से पहली शर्त को एक बार चेक कर लेते हैं। पहली शर्त है कि यथा 1 मार्च 2012 को कम से कम 30 वर्ष का और 35 वर्ष से अधिक का ना हो। कम से कम 30 और 35 वर्ष से अधिक का ना हो। तो प्यारे बच्चे क्या बोलेंगे, मैं आप लोगों से बोलूंगा ध्यान से समझना। तो यहां पर अगर मैं इसकी उम्र की बात करूं तो उम्र इसकी जन्मतिथि है 12 मई 1977। मुझे चाहिए कब, 1 मार्च 2012 का मामला, 1 मार्च 2012। तो प्यारे गुड्डा एक तारीख मार्च का महीना और 2012, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना।
बताओ भाई। तो प्यारे बच्चे यहां पर कह रहा है बारह मई, बारह मई उन्नीस सौ सतहत्तर, बारह तारीख, मई का मतलब जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जनवरी, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, पांचवें महीने की बात कर रहा है, पांचवें महीने की बात कर रहा है। और जवाब क्या बोलेंगे? जवाब हो जाएगा उन्नीस सौ सतहत्तर, जवाब हो जाएगा उन्नीस सौ सतहत्तर। यहां एक में से बारह नहीं घट रहा, एक में से बारह नहीं घट रहा, तो फिर तीस हासिल ले लेंगे, तो ये कितना हो जाएगा? तीन का इकतीस और एक बत्तीस, तो बत्तीस में से बारह गए तो बीस, यहां कितना बच गया? दो, दो में से पांच नहीं जा रहा, तो बारह इधर से ये दो हजार ग्यारह रह गया, ये चौदह हो गए, चौदह में से पांच गए तो नौ, और ग्यारह में से सात गए चार, दस में से सात गए तीन, चौंतीस वर्ष नौ महीना और बीस दिन। पहली शर्त में तो पास है, पहली शर्त में ये वाला बंदा बिल्कुल पास हो चुका है। ध्यान से समझेंगे प्यारे बच्चे, आगे बढ़ेंगे। दूसरी शर्त क्या है? दूसरी शर्त को ध्यान से समझेंगे। दूसरी शर्त क्या है? दूसरी शर्त क्या कह रही है? एक बार दूसरी शर्त पर आ जाते हैं। तो दूसरी शर्त यहां पर कहती है ग्रेजुएशन में के, के में साठ प्रतिशत अंक होने चाहिए। जो ग्रेजुएशन है उसमें साठ प्रतिशत अंक होने चाहिए। तो मैंने आप लोगों से क्या बोला, क्या ग्रेजुएशन में साठ परसेंट अंक हैं? तो सवाल को चेक कर लो क्या है। तो यहां पर कह रहा है उसे ग्रेजुएशन में छप्पन प्रतिशत अंक मिले। भाई दूसरी शर्त में फेल है। तीसरी शर्त क्या है? दूसरी शर्त में फेल हो गया। तीसरी शर्त क्या है? तीसरी पर आ जाओ। कह रहा है कि कार्मिक प्रबंधन एचआर इसमें पैंसठ परसेंट अंक मिलने चाहिए। तो मुझे यह बताओ कितने मिले हैं? यहां पर क्वेश्चन कह रहा है इसमें मिले हैं इसे बहत्तर परसेंट अंक, तो इसमें बिल्कुल पास है। चौथी शर्त पर आ जाओ। चौथी शर्त क्या है? चौथी शर्त कह रही है किसी संस्था के कार्मिक एचआर विभाग में प्राप्ति के बाद कम से कम पांच वर्ष का कार्य अनुभव, कम से कम पांच वर्ष का कार्य अनुभव। यहां पर चेक करो इसे कितना है, पिछले पांच वर्ष से एक संस्था के कार्मिक विभाग में कार्यरत, बिल्कुल ठीक है। पांचवा क्या कह रहा है? पांचवी शर्त क्या कह रही है? चयन प्रक्रिया में कम से कम पचास परसेंट अंक हो। चयन प्रक्रिया में कम से कम पचास परसेंट अंक। सवाल कह रहा है कि चयन प्रक्रिया में उसे अट्ठावन परसेंट अंक, बिल्कुल सही है, केवल दूसरी में फेल है। दूसरी पर क्या मिलेगा इसे? ऑफर, क्योंकि दूसरी पर क्या चल रहा है? ऑफर। चेक करो दूसरी पर ऑफर कहां है? ये रहा उपरोक्त सेकंड पर। लेकिन उसे ग्रेजुएशन में किसी भी अनुशासन में कम से कम पचपन प्रतिशत अंक मिले हो और कार्मिक प्रबंधन एचआर में पोस्ट ग्रेजुएट में सत्तर परसेंट, तो मामला जीएम एचआर को भेजा जाएगा। इसमें चाहिए पचपन और उसमें चाहिए सत्तर।
पचपन और सत्तर। यहां पर चेक करो, इसमें है बहत्तर और इसमें है अट्ठावन। और प्यारे बच्चे इसका मतलब क्या हुआ, यहां पर भी छप्पन है, कंडीशन इसकी ऑफर वाली पास है, इसका मतलब हुआ ऑफर में पास है। तो मामला कहां भेजेंगे, मामला कहां भेजेंगे इसका, जीएमएचआर को। मामला जीएमएचआर को भेजा जाएगा। क्या बोलेंगे, मामला जीएमएचआर को भेजा जाएगा। मामला जीएमएचआर को भेजा जाएगा। प्यारे वीर बात समझ में आई कि नहीं? बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। तो प्यारे वीर ये रहा अगली जानकारी, इसी आधार पर ही होगी, ठीक है ना। प्यारे बच्चे एक बार जल्दी से बताएंगे, क्वेश्चन की शर्तों को हम ध्यान से रखेंगे। सारी चीजें क्या बेहतर तरीके से चल रही हैं, क्या टॉपिक बेहतरीन तरीके से चल रहा है, क्या एक भी चीज ऐसी है जो आपको समझ में नहीं आ रही है? प्यारे दोस्त क्वेश्चन में कुछ है ही नहीं, सच बात तो ये। एक बार स्पीड बढ़ा दो, सौ लोगों की कमी है बस। प्यारे बच्चे एक बार आ जाएंगे जल्दी से और नेक्स्ट जानकारी पर चलेंगे। फिर देखो चार और एक पांच शर्त होती है। प्यारे बच्चे आंसर भी दे लो थोड़े बहुत, ध्यान से समझेंगे अभी सभी प्यारे साथ। प्यारे बच्चे ध्यान से समझना, मैंने तुमसे एक छोटी सी चीज बोली। सबसे पहली चीज यह है कि क्वेश्चन के अंदर बोला क्या गया है, क्वेश्चन के अंदर बोला क्या गया है, हमने ये चीज देखी। प्यारे बच्चे क्वेश्चन के अंदर हमें चार शर्त दे, पांच शर्त दे, वो ज्यादा मैटर नहीं करती है। जैसे हमने पहला क्वेश्चन देखा था, हमने यहां पर पहला क्वेश्चन देखा था जो सबसे पहला क्वेश्चन था, गौर से समझो। तो जो सबसे पहला क्वेश्चन था कहां गया, आ जाओ उसे दिखा देता हूं। तो जो सबसे पहला क्वेश्चन था वो हमारा ये था, और पहले क्वेश्चन पर मैंने आप लोगों से क्या किया था, चार शर्तें दी थी। चार शर्त आ जाएं, पांच शर्त आ जाएं, उससे कोई खास प्रभाव नहीं पड़ता है। प्यारे गुड्डा चार शर्तों में से या पांच शर्तों में से कोई दो शर्त ऐसी होती है जिन पर हमको ऑफर देता है। कांग्रेचुलेशन ही कांग्रेचुलेशन लिख रहे हैं, पहले करवा तो दो। ए कांग्रेचुलेशन लिख रहे हो कि पहले करवा दो यार। नौ सौ सात पे चीजें अटकी पड़ी हैं प्यारे गुड्डा, नौ सौ एक हो गए, घटाने शुरू कर दिए तुम लोगों ने, मजाक कर रहे हो तुम तो क्लास में। चलो कोई बात नहीं, आ जाओ, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चल रहे हैं। <laughs> आ जाओ भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चल रहे हैं सभी प्यारे साथी। सभी प्यारे वीर एक बार नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाओ। मुझे पता है तुम लोग यही लिया तो कर रहे हो ऐसा, कोई बात नहीं है, कोई बात नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं, एक बार ध्यान से समझेंगे अगला सवाल क्या होगा। तो मैं ये बता रहा था चार दे पांच दे उससे कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। प्यारे बच्चे चार दे पांच दे उससे कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। ध्यान से प्यारे बच्चे ध्यान से समझेंगे, ये सेम हमारी कंडीशन है और कंडीशन के हिसाब से अगर मैं चेक करूं तो यहां पर ये हमारे ऑफर हैं। मुझे बताएंगे इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। सभी प्यारे साथी चेक करता हूं एक बार, कितने मेरे प्यारे वीर ऐसे हैं जो इस क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं। सभी प्यारे वीर एक बार बोलेंगे जल्दी से, क्या होने वाला है इस प्रश्न का करेक्ट आंसर। मेरे प्यारे वीर एक बार क्लास को जल्दी से सभी प्यारे साथी बताएंगे क्या आंसर है। कमेंट में एक बार आंसर बताना शुरू कर दो, क्या आंसर हो सकता है इस क्वेश्चन का। सभी प्यारे वीर एक बार बोलेंगे जल्दी से, सभी प्यारे वीर एक बार जल्दी से बोलेंगे क्या जवाब होगा। प्यारे बच्चे क्वेश्चन में पहली शर्त को चेक करो कि पहली शर्त क्या है। एक एक शर्त इंपॉर्टेंट है, एक एक शर्त ध्यान से समझते चलना। पहली शर्त क्या थी? पहली शर्त थी कि यथा 1 मार्च 2012 को 30 और 35 के बीच की आयु। 1 मार्च 2012, तो मैंने कहा 1 तारीख मार्च और 2012 प्यारे दोस्तों, हमें यह चाहिए एक बेहतर सा कॉन्सेप्ट। ध्यान से समझने की कोशिश करना, 1 मार्च 2012। तो प्यारे बीच बच्चे एक बार ध्यान से समझेंगे। तो यहां पर इसकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो इसने दी है, उसका जन्म 5 जुलाई उन्नीस सौ उन्यासी को हुआ था। 5 जुलाई उन्नीस सौ उन्यासी को हुआ था। प्यारे गुड्डा ध्यान से समझेंगे। तो मैंने कहा 5 तारीख जुलाई का मतलब सातवां महीना और उन्नीस सौ उन्यासी, तो प्यारे दोस्त उन्नीस सौ उन्यासी ये हो गई वैल्यू। जैसे ही मैं इस वैल्यू को काउंट करूंगा, जैसे ही मैं इस वैल्यू को काउंट करूंगा तो मैं क्या बोलूंगा, एक में से पांच तो नहीं जा रहा, एक में से पांच नहीं जा रहा, तो यहां पर हासिल लेंगे तीन, इसका मतलब इकतीस, तो ये हो जाएगा बत्तीस, और बत्तीस में से पांच गए तो सत्ताईस हो जाएगा। प्यारे दोस्तों यहां पर वैल्यू केवल दो महीने की बचेगी, क्योंकि आपने एक महीना इधर दे दिया और एक महीने में आपने टोटल इकतीस दिन दे दिए।
तो प्यारे वीर क्या बोलूँगा, तो यहाँ पर आएगा दो में से सात तो नहीं घट रहा है, दो में से सात तो नहीं घट रहा है, तो इसका मतलब हासिल ले लो, बारह दो चौदह हो गए, चौदह में से सात गए तो सात आया, लेकिन यहाँ दो हजार ग्यारह ही रह गए, और ग्यारह में से नौ गए तो दो, दस में से सात गए तीन, बत्तीस साल सात महीना सत्ताईस दिन। अर्थात जो पहली शर्त है वो एकदम ओके है, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है प्यारे बच्चे, एक बार दूसरी शर्त पर चले जाते हैं। दूसरी शर्त क्या होगी मेरे सभी प्यारे वीर, एक बार आ जाएँगे जल्दी से, एक बार सभी प्यारे वीर दूसरी शर्त पर फोकस करेंगे। दूसरी शर्त क्या है, ग्रेजुएशन में किसी भी अनुशासन में कम से कम साठ परसेंट अंक होने चाहिए। साठ परसेंट अंक होने चाहिए किसमें, साठ परसेंट अंक मांगे हैं इसने किसमें, किसी भी ग्रेजुएशन में हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर क्वेश्चन को ध्यान से समझेंगे। सवाल यहाँ पर क्या कह रहा है, सवाल यहाँ पर कह रहा है कि साठ परसेंट होने चाहिए ग्रेजुएशन में, और यहाँ पर कह रहा है उसे ग्रेजुएशन में पैंसठ प्रतिशत। तो दूसरा वाला बिल्कुल सही है, दूसरा वाला बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, दूसरा वाला एकदम ओके है। प्यारे बच्चे एक बार जल्दी से आ जाएँगे, मात्र केवल तो, तो सभी प्यारे साथी इस बात को ध्यान से समझेंगे। प्यारे बच्चे बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार, आप लोगों का प्यार है, आप लोगों का परिवार। आवाज आ रही है, एक बार चेक करना, आवाज आ रही है भानु मेरी? बहुत बढ़िया। तो प्यारे बच्चे आप लोगों का परिवार है, बहुत बहुत प्यार, इस प्यार को यूँ ही बनाकर रखें। और प्यारे बच्चे कहीं ना कहीं सच ये है कि आप लोगों ने आज सच में जो प्यार दिया है, मैं अपनी बात करूँ तो मैं हमेशा के लिए आप लोगों का ऋणी हूँ। प्यारे बच्चे आप लोगों की वजह से ये शायद जो शब्द थे वो पूरे हो पाए हैं। और कहीं ना कहीं मैं बात करूँ तो आपने इस चीज को, आपने इस चीज को मात्र पौने दो घंटे में पूरा कर दिया। मात्र पौने दो घंटे में आप लोगों ने इस आंकड़े को पूरा कर दिया, जो अपने आप में नामुमकिन शब्द होते हैं, वो सभी आपने पूरे किए हैं। प्यारे बच्चे आप लोगों का बहुत बहुत प्यार, आप लोगों का ही एहसान कभी नहीं भूलने लायक है। बहुत बहुत प्यार, बहुत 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 सारा प्यार, बहुत बहुत दिल से धन्यवाद, thank you. और प्यारे गुड्डा आपका परिवार ग्यारह मिलियन का हो गया है। जितने भी प्यारे साथी हैं क्लास में, एक बार सभी प्यारे साथी एक दूसरे को बधाई दे सकते हैं, क्योंकि परिवार आपका है। हम तो केवल और केवल आप लोगों के लिए ये कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं इस परिवार के एकमात्र भाग हैं, आपका ही परिवार है। प्यारे बच्चे आपकी ताकत से ही rwa है, आपकी ताकत से ही rwa चलता है। बहुत सारा प्यार आप लोगों के लिए। और प्यारे बच्चे इस प्यार को हमेशा यूँ ही बनाकर रखें। बहुत मेहनत आप लोगों ने की है इसे करने के लिए। आ जाओ भाई सभी लोग, देखो सभी लोग बाहर खड़े हुए हैं, सभी लोग मिलना चाहते हैं तुमसे।
पूरी टीम बाहर है। इस टाइम इस टाइम स्टूडियो में कौन कौन है? आ जाओ सभी लोग, आ जाओ। स्टूडियो में कौन कौन है एक बार मिला देते हैं। बहुत लोग हैं अभी यहाँ पे इंतजार करते कर रहे थे कि हो जाएंगे, ठीक है ना। देखो ये सभी हमारी पूरी टीम है। ज्यादातर लोग घर जा चुके हैं क्योंकि सभी लोगों को यह था कि कल हो पाएंगे। तो प्यारे बच्चे, सभी को ज्यादातर ये उम्मीद थी कल हो पाएंगे, हमें भी यही उम्मीद थी कल ही हो पाएंगे, लेकिन आप हो नामुमकिन को मुमकिन करना बहुत बेहतर जानते हो। प्यारे बच्चे, आप हैं तो मैंने कहा ना, आप हैं तो दुनिया में कोई भी चीज कठिन नहीं है, मुश्किल से मुश्किल काम को आप आसान कर सकते हो। प्यारे बच्चे, आपके होते हुए rwa को कभी ना कोई मुश्किल आई है ना आएगी। सच कहे तो कल का हमें पूरा था, पर यह बिल्कुल नहीं पता था कि मात्र डेढ़ घंटे की क्लास में आप लोग दस हजार, दस हजार लोग बचे थे जब मैंने क्लास स्टार्ट की थी। डेढ़ घंटे में दस हजार, बहुत बड़ा काम आप लोगों ने किया है। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद प्यारे बच्चे, बहुत बहुत प्यार, बहुत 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 सारे आप लोगों के लिए भी शुभकामनाएं। ठीक है, चलो तो कहीं ना कहीं ये दो शर्तें पूरी हो गई हैं। एक बार ध्यान से समझेंगे अब सभी प्यारे वीर, एक बार आ जाएंगे जल्दी से। हाँ भाई, तीसरी शर्त पे चलूं अब। अब सीधा सीधा पढ़ाई की बातों पर आ जाते हैं, ठीक है ना प्यारे साथी। अब सीधा सीधा पढ़ाई की बात पर आते हैं और ध्यान से समझ लेते हैं कि प्यारे दोस्तों यहां पर तीसरी शर्त क्या होगी, ध्यान से समझेंगे। तो सवाल यहां पर क्या कह रहा है, एक बार ध्यान से समझ। प्यारे बच्चे, तीसरी शर्त क्या थी, एक बार गौर से आ जाओ। तीसरी शर्त क्या थी, एक बार गौर से आ जाओ। कह रहा है कार्मिक प्रबंधन एचआर में पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री डिप्लोमा में कम से कम पैंसठ परसेंट अंक मिले हो। कम से कम कितने अंक मिले हो? पैंसठ परसेंट अंक मिले हो। ध्यान से समझना, इसे कितने मिले हैं, इसे यहां पर इसमें कितने मिले हैं? सीमा बहल को 70 प्रतिशत अंकों के साथ कार्मिक प्रबंधन पोस्ट में ग्रेजुएट पूरा करने के बाद पिछले सात वर्षों में, वो बाद की बात है, लेकिन फिलहाल तीसरी शर्त पास हो चुकी है, कोई दिक्कत नहीं है। प्यारे साथी यहां पर आएंगे एक बार। चौथी शर्त है कि किसी संस्था के कार्मिक एचआर विभाग में योग्यता प्राप्ति के बाद कम से कम पांच वर्षों का कार्य अनुभव हो।
पांच वर्षों का कार्य अनुभव होना चाहिए। यहां पर चेक करो कितना अनुभव है। सवाल खुद यहां पर कह रहा है कि सात वर्ष से एक संस्था के कार्मिक विभाग में कार्यरत हैं, पांच वर्ष का अनुभव होना चाहिए। मैं यहां पर बात करता हूं तो जो टोटल अनुभव है वो सात वर्षों का अनुभव है। चौथी शर्त बिल्कुल बेहतर है, सही है। आगे बात करते हैं पांचवी शर्त पर। आगे बात करते हैं पांचवी शर्त पर। तो पांचवी शर्त क्या थी? पांचवी शर्त कह रही है चयन प्रक्रिया में कम से कम 50% अंक मिले हों। चयन प्रक्रिया में कम से कम 50%। सवाल यहां पर कह रहा है कि चयन प्रक्रिया में 50% अंक, किनारे पे ही पास है, 50% ही चाहिए और 50% ही है। बेटा आंसर भी दे दो। कंग्रेचुलेशन एक दूसरे को तुमने दे लिए खूब, अब तो अब तो आंसर भी दे दिया करो तुम ऐसे। बाकी तुम लोगों ने सच में आज जो ऋण दिया है ना, शायद मैं दिन रात भी मेहनत करूं तो भी नहीं उतार पाऊंगा। पर प्यारे बच्चे, बहुत बड़ी बात होती है एक टीचर के लिए कि उसके स्टूडेंट उसकी इतनी सी बात जो उसने क्लास में आके बोल दी कि भाई आज करा दो, तो आपने करा दिए। सच कहूं तो दिल से बहुत बहुत आभार, बहुत सारा प्यार प्यारे दोस्तों, बहुत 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 सारा प्यार, बहुत सारा thank you, thank you very much. तो लास्ट 50% का भी हो चुका है। तो मैं जवाब की बात करता हूं तो जवाब हो जाएगा चयन किया जाना। नौकरी लग गई इसकी तो, तो जवाब हो जाएगा चयन किया जाना है। क्या बोलेंगे? चयन किया जाना है, चयन किया जाना है। प्यारे बच्चे चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाओ। अब की बार फिर से थोड़ी सी जानकारी बदल रहे हैं। अब की बार हिम्मत तो नहीं हार रहे। सात शर्त रख दी है मैंने बोर्ड पे। मैंने बोर्ड पर एक दो तीन चार पांच छह सात शर्त रख दी है। सातों शर्तों को पढ़ना एक बार ध्यान से, जल्दी जल्दी। प्यारे वीर एक बार सातों शर्तों को पढ़ लो ध्यान से, क्या है सातों शर्तों को पढ़ो जल्दी से। मैं आपको एक मिनट का समय दे रहा हूं, क्या क्या हो सकती है बोलो जल्दी।
हाँ भाई, तो आ जाओ भाई एक बार जल्दी से, शर्त आपने पढ़ ली होंगी, ठीक है। बताओ भाई सभी प्यारे वीर एक बार जल्दी से बताएंगे क्या हो सकता है। शर्त सारी की सारी सभी यहां पर है। हाँ भाई, तो प्यारे बच्चे एक बार सभी प्यारे साथी आ जाएंगे और बताएंगे क्या हो सकता है, ध्यान से समझेंगे। कह रहा है कि कक्षा ट्वेल्थ में कम से कम साठ परसेंट अंक मिले हों। ट्वेल्थ में कितने मिले हों? साठ परसेंट अंक मिले हों। आगे कह रहा है कि ग्रेजुएशन के किसी भी अनुशासन में, यानी ग्रेजुएशन में पचपन परसेंट अंक मिले हों। ग्रेजुएशन के अंकों की बात करूं तो पचपन परसेंट की बात कर रहा है। प्रबंधन, अर्थशास्त्र, सांख्यिकी में पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री डिप्लोमा में कम से कम साठ परसेंट अंक मिले हों, ठीक है। ये भी कह रहा है एक मार्च दो हज़ार दस को पच्चीस वर्ष का हो और पैंतीस वर्ष से अधिक ना हो, यानी एक मार्च दो हज़ार दस को पैंतीस और पच्चीस और पैंतीस के बीच की आयु होनी चाहिए। आगे कह रहा है कि कम से कम दो साल का बैंक में जनरल बैंकिंग ऑफिसर पद पर शिक्षा कार्य अनुभव हो। कह रहा है लिखित परीक्षा में कम से कम पचास परसेंट अंक मिले हो। व्यक्तिगत साक्षात्कार में कम से कम चालीस परसेंट। बेटा व्यक्तिगत साक्षात्कार का मतलब होता है कि इंटरव्यू की बात कर रहा है, इंटरव्यू की बात कर रहा है। ध्यान से समझेंगे। मैं अगर आपसे बात करता हूं तो दो शर्त ऐसी हैं जिनमें ऑफर दिया है।
तो यानी इसने दिया है उपरोक्त सेकंड में और उपरोक्त सिक्स में, दो शर्त ऐसी हैं जिनमें इसने ऑफर दिया है। प्यारे साथी अगर मैं बात करता हूं तो यह कह रहा है लेकिन सीए या आईसीडब्ल्यूए में कम से कम 60% अंक मिले हों तो मामला वीपी भर्ती को भेजा जाएगा। ठीक है प्यारे साथी, आगे कह रहा है लेकिन लिखित परीक्षा में कम से कम 65% अंक मिले हों और व्यक्तिगत साक्षात्कार में कम से कम 35% तो मामला प्रेसिडेंट भर्ती को भेजा जाएगा। बात समझ में आ रही है कि नहीं मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे वीर? अब गौर से समझना, यहां पर मैं पहला क्वेश्चन लगा रहा हूं, इसका आंसर बताओ क्या हो, बताओ भाई जल्दी से क्या आंसर हो जाएगा। सभी प्यारे वीर एक बार जल्दी से बताएंगे क्या होगा। सबसे पहली शर्त क्या थी? पहली शर्त की बात करता हूं तो पहली शर्त है कक्षा ट्वेल्थ में कम से कम 60% अंक होने चाहिए। क्लास ट्वेल्थ में 60% अंक होने चाहिए। यहां पर चेक करो, ये कह रहा है सोहन मांझी को बीएससी में 65%, एमएससी में सांख्यिकी में 70% अंक मिले हैं। पोस्ट ग्रेजुएशन करने के बाद पिछले तीन वर्ष से वह एक बैंक में जर्नलिस्ट अधिकारी के तौर पर काम कर रहा है। उसे लिखित परीक्षा में 55% और व्यक्तिगत साक्षात्कार में 50% मिले हैं। जन्म इतना है। मुझे यह बता दो जो शर्त नंबर एक है, क्या उस शर्त में आप लोगों को मेरे प्यारे वीर, ये जो लोग कह रहे हैं पास हो गया, पास हो गया, प्यारे गुड्डा ध्यान से देखो, ध्यान से देखो एक बार सभी प्यारे वीर, क्या ये पहली शर्त के कोई भी आंकड़े हैं? प्यारे बच्चे एक बार सभी मेरे प्यारे वीर बताओ, क्या पहली शर्त में, पहली शर्त में कुछ भी ऐसा है? नहीं है। बात आ रही है समझ में? यहां पर कह रहा है कि पहली शर्त जो थी कि ट्वेल्थ क्लास में इसके इतने नंबर होने चाहिए, ऐसी शर्त में प्यारे गुड्डा कुछ भी जानकारी नहीं दी गई है। और मैंने तुमसे यह कहा था अगर ऑफर पर भी जाओगे ना, ऑफर पर भी जाओगे तो फिर आप लोगों को ऑफर में केवल वहां जा सकते हो जहां पर आप फेल हो चुके हो। लेकिन यहां पर हमें पता है कि आंकड़े अपर्याप्त हो चुके हैं, कोई आंकड़े ही नहीं दिए गए हैं। तो जवाब क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आंकड़े अपर्याप्त है, आंकड़े अपर्याप्त हैं। प्यारे दोस्तों ये इस क्वेश्चन का करेक्ट जवाब हो जाएगा। बात आ गई समझ में? बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाओ तो गुड्डा, आज की क्लास का अगला क्वेश्चन सेम जानकारी से है, बता दो इसका आंसर क्या हो जाएगा। सभी प्यारे वीर एक बार जल्दी से बताएंगे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। सभी प्यारे साथी बता दो जल्दी से क्या होगा। पहला, पहली शर्त पर आ जाओ। पहली शर्त क्या है? पहली शर्त है कक्षा ट्वेल्थ में साठ परसेंट अंक हो। कक्षा ट्वेल्थ में कितने हो? साठ परसेंट अंक हो। सवाल यहां पर क्या कह रहा है, कक्षा ट्वेल्थ का कहीं मामला दिया है तो एक बार चेक कर लेना। कक्षा ट्वेल्थ का कोई भी मामला दिया है क्या? साठ परसेंट अंक अर्थशास्त्र में पिछले तीन वर्ष में बैंक में कार्य कर रही है, बीकॉम में इतने, चेक करो भाई कहीं भी दिया है। ये रहा देखो, उसे एच एस सी में अड़सठ परसेंट, ये ट्वेल्थ ही होता है जिसे हम हायर सेकेंडरी स्कूल, हायर सेकेंडरी कुछ ऐसे करके बोलते हैं। तो ये जो एच एस सी शब्द है ये इंटर के ही लिए बोला है, इसका मतलब इसमें ये पास है। ठीक है प्यारे गुड्डा, आगे बढ़ जाते हैं। दूसरी शर्त कह रहा है अनुशासन यानी ग्रेजुएशन में पचपन परसेंट, ग्रेजुएशन में पचपन परसेंट, बीकॉम में अट्ठावन परसेंट है इसके। तीसरी शर्त भी पास है, मत दूसरी पास है, तीसरी में आ जाओ। तीसरा कह रहा है प्रबंधन अर्थशास्त्र सांख्यिकी में पोस्ट ग्रेजुएशन में डिप्लोमा में साठ परसेंट। तो भैया इसके कितने हैं, यहां पर चेक करो कितने हैं इसके। तो हमें पता है साठ परसेंट अंक लेकर अर्थशास्त्र में पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री पूरी करने के बाद, ठीक है, तो ये भी बिल्कुल सही है। चौथी शर्त क्या है, चौथी शर्त पर आ जाओ। चौथी शर्त कह रही है कि एक तीन दो हजार दस को कम से कम पच्चीस और पैंतीस वर्ष से अधिक ना हो। एक तीन दो हजार दस, एक तीन दो हजार दस की बात कर रहा है, तो मैंने कहा एक तीन दो हजार दस। प्यारे बच्चे ये कह रहा है कि दो जून उन्नीस सौ अस्सी, तो दो तारीख जून का मतलब छठा महीना उन्नीस सौ अस्सी यहां पर आ जाएगा। तो यहां पर चीजें क्या बनेंगी, यहां पर बनेगा कि एक में से दो नहीं जा रहा, तो हासिल ले लूंगा इकतीस और एक बत्तीस, बत्तीस में से दो गई तो तीस, यहां पर दो बच गया, दो में से छह नहीं जा रहा, हासिल ले लो तो ये दो हजार नौ रह गया, एक ले लिया तो ये बारह और तीन पंद्रह हो गया, पंद्रह में से छह गए तो पंद्रह में से छह गए तो नौ, यहां पर ये नौ और दस में से आठ गए दो, अट्ठाईस, उनतीस साल नौ महीना तीस दिन। इसे कितना चाहिए? इसे चाहिए पच्चीस और पैंतीस के बीच में, तो बिल्कुल सही है, ये भी सही है। पांचवा क्या है? पांचवा यहां पर क्या कह रहा है? कह रहा है कि दो साल का बैंक में जनरल बैंकिंग ऑफिसर पद पर शिक्षा का अनुभव हो। बताओ कैसे है दो साल का अनुभव? सवाल यहां पर कह रहा है कि पिछले तीन वर्ष से एक बैंक में जर्नलिस्ट अधिकारी के तौर पर काम कर रही है, दो वर्ष का चाहिए, तीन का है। और छठी और लास्ट शर्त क्या है? छठी और लास्ट शर्त है, अच्छा एक और है फिर, लिखित परीक्षा में कम से कम पचास परसेंट, लिखित परीक्षा में पचास परसेंट, इसके लिखित परीक्षा और साक्षात्कार दोनों में पचास है, तो ये इसका मतलब हुआ दोनों ही शर्त में पास है। इसका मतलब ये हुआ शर्त नंबर एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, हर एक शर्त में पास है, हर एक में। तो जवाब क्या हो जाएगा? जवाब हो जाएगा चयन किया जाना है, चयन किया जाना है, चयन किया जाना है, ये इसका करेक्ट आंसर होगा। प्यारे वीर बोलेंगे बात समझ में आई कि नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चल रहा हूं, आज की क्लास का अगला सवाल जो कि आपको देना है इसी जानकारी से, जल्दी से बोलेंगे, जो कि आपको देना है इसी जानकारी से। सभी प्यारे वीर बता दो आंसर क्या हो जाएगा। सभी प्यारे वीर एक बार बता दो आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का। सभी प्यारे बच्चे बताएंगे क्या होगा। बोलो भाई, बताओ भाई जल्दी से। प्यारे बच्चे सबसे पहली शर्त क्या है चेक करो। पहली शर्त आप लोग जानते हैं, पहली शर्त थी कि कक्षा ट्वेल्थ में कम से कम साठ परसेंट। तो इसके कितने हैं ट्वेल्थ में चेक करना, कक्षा ट्वेल्थ में साठ परसेंट कह रहा है कक्षा ट्वेल्थ में उसे सत्तर परसेंट मिले, बिल्कुल बढ़िया है। दूसरी शर्त क्या है? दूसरी शर्त है यहां पर, दूसरी शर्त है ग्रेजुएशन के किसी भी अनुशासन में पचपन परसेंट, ग्रेजुएशन में पचपन परसेंट होना चाहिए, ग्रेजुएशन में पचपन परसेंट। ये कह रहा है कि अरविंद घोष अरविंद घोष 60 परसेंट अंकों के साथ ग्रेजुएशन पूरा किया हुआ है। इसका मतलब दूसरी शर्त भी पास है। तीसरी शर्त को गौर से समझेंगे, तीसरी शर्त को गौर से समझेंगे। कह रहा है कि प्रबंधन अर्थशास्त्र सांख्यिकी में कम से कम 60 परसेंट, कितना चाहिए? 60 परसेंट। जवाब यहां पर कह रहा है, जवाब यहां पर कह रहा है इसके कितने हैं इसमें, कुछ बता सकते हो? तो जवाब कह रहा है इसके बारे में तो कुछ बोला ही नहीं है, 60 परसेंट ये तो इसमें थे, प्रबंधन सांख्यिकी 60 परसेंट डिप्लोमा, ये तो पहली शर्त थी। पहली शर्त थी कक्ष, अच्छा पहली शर्त थी ट्वेल्थ में 60, मैंने वो दूसरे देख लिए, ट्वेल्थ में 60 चाहिए थे पहली शर्त में, और यहां पर इसके ट्वेल्थ में 70 थे, ठीक है। दूसरी क्या थी? दूसरी थी ग्रेजुएशन में 55, ग्रेजुएशन में 55 परसेंट चाहिए थे, है ना, जो कि यहां पर चेक कर रहा हूं तो 60 परसेंट इसके मान लो या ग्रेजुएशन के मान लो, यानी कि ग्रेजुएट के ये 60 है, लेकिन इस शर्त की कोई जानकारी नहीं है, तीसरे के बारे में बताया नहीं है। कोई बात नहीं है, नहीं बताया है तो प्यारे बच्चे, नहीं बताया है तो कोई दिक्कत थोड़ा ही है। तो मुझे यह बताओ कि तीसरी शर्त के बारे में क्या कोई भी जानकारी दी है? जवाब दो, क्या तीसरी शर्त के बारे में कोई भी जानकारी है? बताओ भाई, जानकारी दूसरी की नहीं है कि तीसरी की नहीं है? जानकारी शायद दूसरी की नहीं है। तीसरी तो यह है, तीसरी तो यह है कि प्रबंधन अर्थशास्त्र सांख्यिकी पोस्ट ग्रेजुएट में, अच्छा पोस्ट ग्रेजुएट में, पोस्ट ग्रेजुएट, और हमें दिया किसका है? हमें दिया है इसने, कहां गया? हमें इसने दिया है पोस्ट ग्रेजुएट, हाँ ठीक है, मतलब तीसरी की तो है जानकारी, तीसरी शर्त की तो है जानकारी, लेकिन दूसरी शर्त की नहीं है। तीसरी शर्त की तो है, दूसरी की नहीं है। प्यारे बच्चे दूसरी शर्त की कोई जानकारी नहीं है। अब ध्यान से समझना, बहुत सारे बच्चे क्या करेंगे, बहुत सारे बच्चे आंसर देंगे आंकड़े अपर्याप्त हैं। प्यारे गुड्डा आंकड़े अपर्याप्त हैं, ये बात तो सुनो। अब यहां इस क्वेश्चन में एक बहुत ही जबरदस्त ट्विस्ट आने वाला है। मैं अगर दूसरी शर्त की बात कर रहा हूं तो इसने जानकारी नहीं दी, तो मेरा जवाब हो गया आंकड़े अपर्याप्त हैं। लेकिन अगर कोई शर्त ऐसी है साथ में, अगर कोई शर्त, गौर से सुनना गुड्डा, कोई भी शर्त ऐसी है भैया, कोई भी शर्त, जो बच्चे कह रहे हैं वीपी को भेज दो, इसको भेज दो, गुड्डा किसी को जब ही तो भेजोगे जब फेल होगा। आंकड़े अपर्याप्त पे थोड़े ही भेजा जाता है कोई।
और अगर ऐसी बात है तो चेक कर लो। क्या बोल रहा था ये दूसरी वाली में, ये कह रहा था लेकिन सीए के इसमें कम से कम 60% अंक मिले हो। चलो ठीक है, ये भी ठीक है, पर शर्त की बात तो यह है कि इसकी जन्म तिथि में भी दिक्कत है, 25 फरवरी 1975 है, इसकी डेट ऑफ बर्थ 25 फरवरी 1975 है और इसे 1/3/2010 को 25 और 35 के बीच में चाहिए। तो 1/3/2010 को इसकी डेट ऑफ बर्थ निकालियो, चेक करियो, 1/3/2010। तो मैंने कहा 1/3/2010, एक बार चेक करियो। तो मैं यहां पर क्या बोलूंगा, मैं यहां पर आप लोगों से बोलूंगा मुझे इसकी डेट ऑफ बर्थ पता है 25 फरवरी 1975, 25 तारीख फरवरी का मतलब दूसरा महीना और 1975। तो सवाल यहां पर बन गया, एक में से 25 नहीं जा रहा, तीसरा महीना हासिल ले लिया, यहां 32 हो गया, 32 में से 25 गए तो 7, यहां पर कितने रह गए 2, 2 में से 2 गए तो 0 आ गया। यहां पर, यहां पर चेक करता हूं तो 10 में से 5 गए 5, और 10 में से 5 गए तो 5, और 10 में से 7 गए तो 3। 35 साल 7 दिन बन रही है और इसे 35 वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए। इसकी बन रही है 35 साल 7 दिन, 7 दिन से ओवरेज है ये। तो इसका जो जवाब होगा ना, इसका जवाब होगा चयन नहीं किया जाना है। प्यारे दोस्तों चयन नहीं किया जाना है, चयन नहीं किया जाना है। प्यारे गुड्डा पता है ऐसा क्यों हुआ? इसका आंसर यह भी तो आ सकता था कि आंकड़े अपर्याप्त हैं, लेकिन वो आंसर क्यों नहीं आया, ये बात ध्यान से सुनो। वो आंसर इसलिए नहीं आया क्योंकि बेशक वो आंकड़े नहीं है, पर ये उन आंकड़ों के अलावा एक ऐसी शर्त में भी फेल है जिसमें कोई ऑफर भी नहीं है। बात आ रही है समझ में? और प्यारे गुड्डा इस वजह से इसका आंसर आएगा कि not selected, ये सेलेक्ट नहीं होगा। बाकी प्यारे साथी सच सच बता देना तुम्हारी समझ में कितना ये टॉपिक आया है। एक क्वेश्चन अब होमवर्क के लिए दे रहा हूं, एक बार क्लास के लास्ट में। सबसे पहले तो मैं आप लोगों से फिर से एक बार जाते जाते बहुत बहुत धन्यवाद बोलना चाहूंगा। प्यारे बच्चे, सच में जब मैं आपसे इस शब्द को कह रहा था, दो बात, जो बात दिल की है वो बात कहूंगा, ऐसा नहीं कि कुछ भी अपनी ओर से। जब मैं वहां पे तो मैंने आप पर भरोसा करके ये बात कह दी थी, लेकिन जब मैं क्लास में आया तो इस चीज को माइंड में जरूर लेके आया था कि यार यार मैं इस बात को कहूंगा तुमसे। लेकिन जैसे जैसे क्लास स्टार्ट हुई तो आप लोगों ने देखा होगा कि मैंने आपसे कि भैया जल्दी जल्दी सब लोगों से बोल दो, एक एक दो दो दोस्तों से आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करवा दो। ये मैंने शुरू में नहीं बोला क्योंकि मेरे दिमाग में एक यही बात चलती रही कि यार मैं बोलूं भी कि नहीं बोलूं, तुमसे मैं बोलूं नहीं बोलूं, बोलूं कि नहीं बोलूं, ये चीज चल रही थी दिमाग में। फिर दिमाग में ये चीज ज्यादा हावी हुई कि यार वास्तविकता ये भी है कि जब हम आप में अपने छोटे बहन भाई को देखते हैं, हालांकि कुछ बड़े भी हो सकते हैं, तो फिर दिमाग में ये चीज चल रही थी कि जहां हम लोग वैसे तो कह रहे हैं हम भाई बहन हैं, हमारा परिवार है, फिर मेरे दिमाग में ये चीज आई कि यार परिवार में तो कुछ भी बोलने से पहले शायद सोचा नहीं जाता। तो मैंने आप लोगों से ये बात सीधी सीधी बोल दी कि प्यारे गुड्डा ये बात है, तुम पे भरोसा करके मैं ये बात कह के आया हूं कि मैं आज करवा दूंगा ग्यारह मिलियन। तो मैंने बस तुमसे अपने दिल की बात रख दी और तुम लोगों ने उस रखी हुई बात की जो इज्जत करी है, तुम लोगों ने उस बात को जो सम्मान दिया है, उसके लिए मैं हमेशा रेडी हूं। प्यारे गुड्डा जी तोड़ मेहनत करने के लिए तैयार हूं। आप लोग सच कहूं, जब मुझे आपकी जरूरत होती है आप हमेशा साथ होते हो, उसके लिए शब्द नहीं है मेरे पास में। लव you all, बहुत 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 सारा प्यार आप सभी प्यारे बहन भाइयों के लिए। मैंने कहा ना, आप हैं तो दुनिया की हर परेशानी परेशानी नहीं लगती, हर परेशानी बहुत छोटी लगती है। प्यारे बच्चे आप भी मेहनत करके पढ़ते रहो, इस बार सिलेक्शन आपको लेना है, निश्चित रूप से लेना है। बस यही कहूंगा कि प्यारे गुड्डा आज आप लोगों ने जो जो वास्तव में दिया है वो मेरे लिए अनमोल है, उसके लिए मेरे पास बहुत ज्यादा कहने के लिए कुछ नहीं है, पर यही कहना चाहूंगा थैंक यू वेरी मच, बहुत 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 सारा धन्यवाद, आकाश भर आभार आप लोगों का। प्यारे बच्चे बात आ रही है समझ में? और हाँ, मैं ये बात बता रहा था आपको कि मैं आप लोगों के लिए सैटरडे में, हर सैटरडे में ऐसे ऐसे टॉपिक डिस्कस करता हुआ चलूंगा, ठीक है ना, ऐसे ऐसे टॉपिक डिस्कस करता हुआ चलूंगा। और मैंने आज एक शॉर्ट्स भी बनाया था और मेरे मन में ये चीज भी थी कि ये टॉपिक पता नहीं समझ में भी तुमको आएगा कि नहीं आएगा। जाते जाते एक चीज और कह के जा रहा हूं, मेरे सभी प्यारे बहन एक बार कमेंट करके, जितने भी प्यारे भाई बहन हैं, मेरे भैया मेरी बहन जितने भी हैं, क्लास के लास्ट में ये जरूर बता दियो, क्या तुम्हें ये टॉपिक अब बेहतर तरीके से समझ में आ गया है, तुम कभी गलती तो नहीं करोगे, ताकि मुझे ये तसल्ली सी हो जाए कि चलो मैंने इनके लिए सैटरडे में भी मेहनत करी, हालांकि हमारा बैच मंडे टू फ्राइडे रहेगा, लेकिन मैं आप लोगों के लिए सैटरडे में अलग से टॉपिक लाता रहूंगा, क्योंकि प्यारे बच्चे मुझे पता है आप लोगों को बहुत सारे टॉपिकों की जरूरत है।
प्यारे गुड्डा, आपकी समझ में कितना है जरूर बता देना, ताकि मुझे ये तसल्ली सी मिल जाए कि चलो मेहनत तो हुई पर वो वसूल भी हो गई, तुम्हारी समझ में आ गया क्लास के लास्ट में। ठीक है मेरे प्यारे साथी, इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट में बता देना क्या होगा। हर एक बच्चे इसका स्क्रीनशॉट ले लो, उसी जानकारी के आधार पर है। मेरे सभी प्यारे गुड्डा गुड़िया, आज अनाउंसमेंट कर रहा हूं, अगले सैटरडे कैलेंडर की क्लास लूंगा। कैलेंडर के बहुत ज्यादा प्यारे दोस्तों के डाउट हैं कि कैलेंडर नहीं हो पाता है, और यह भी हकीकत है कि यूपी पुलिस में दो से तीन क्वेश्चन कैलेंडर के पूछे जाते हैं, हर शिफ्ट में पूछे गए पिछली बार भी, चाहे कांस्टेबल हो, चाहे एसआई हो, चाहे जेल वार्डन हो, कोई भी भर्ती हो। तो मैं अगले सैटरडे कैलेंडर लूंगा और उससे अगली बार भी कोई ना कोई टॉपिक कराऊंगा। कमेंट में बता देना कैलेंडर के बाद कौन सा टॉपिक कराऊं। तुम्हारी डिमांड आती रहेगी, तुम्हारा भाई पूरी करता रहेगा, इतना विश्वास तुमको मुझ पर होगा ही, ये मैं अच्छी तरीके से जानता हूं। वैसे भी प्यारे बच्चे, इस सवाल का आंसर क्या होगा ये भी मुझे जरूर बता देना, ठीक है ना। मिलते हैं अगली क्लास में। आज की क्लास कैसी रही बता देना कमेंट करके। धन्यवाद, नमस्कार।